Very good morning, good morning to everyone. I hope I am audible and visible. अगर हाँ तो प्लीज अपने हैंड रेज करके मुझे प्रतिक्रिया दें ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें। क्या आप लोग मुझे सुन और देख पा रहे हैं? Wonderful, wonderful. I got just got a one response. अभी काफी लोग हैं जो हमारे साथ ऑडियो से कनेक्ट हो पा रहे हैं और अभी मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग मुझे देख और सुन पा रहे होंगे। Wonderful. So first of all very very good morning to everyone. सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के webinar में। मेरा नाम है Divesh Giri और सफलता क्लासेस की तरफ से, सफलता डॉट कॉम, सफलता स्किल की तरफ से आप सभी लोगों का स्वागत है आज के webinar में। क्या आप लोग यह जानते हैं कि जब आज सुबह आप लोगों ने अखबार पढ़ा या मोबाइल ओपन किया, कोई भी न्यूज, चाहे वो Instagram पर देखी हो, कोई भी पोस्ट, स्टोरी या किसी भी तरीके का कोई भी क्रिएटिव कंटेंट आपने कहीं भी देखा है, चाहे वो आपके घर में एक कार्टून पर हो, मोबाइल पर हो या एक पेपर पर हो, आप लोगों ने सोचा देख करके कि क्या ये design किस प्रकार से बना होगा? बिल्कुल हाँ, जानता हूं कि काफी लोगों के मन में ये सवाल होते हैं, ये क्वेश्चंस होते हैं कि ये किस तरीके से हुआ है, ये कैसे design किया गया है, इसकी प्रोसेस क्या है और ना जाने क्या क्या। इन सभी सवालों के जवाब देने के लिए मैं आप के सामने हाजिर हूं और मेरा नाम है Divesh Giri. एक बार फिर से आप सभी लोगों का अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं आज के अपने इस webinar में जिसका नाम है वंडर्स ऑफ graphic design. क्या आप सभी लोग मुझे सुन और देख पा रहे हैं? कृपया कर एक बार फिर से आप सभी लोग अपने हैंड रेज करके मुझे प्रतिक्रिया दे सकते हैं। Thank you, thank you, welcome everyone, welcome, welcome to the seminar and welcome to the webinar. Thank you, thank you. मैं काफी लोगों के रेस्पॉन्सेस भी देख पा रहा हूं यहाँ पर चैट में। Thank you everyone for your kind responses and kind gestures. शुरुआत करने से पहले मैं आप लोगों से थोड़ी सी बातचीत करना चाहूंगा। सबसे पहले आप लोगों को अपने बारे में कुछ बताना चाहूंगा, अपना इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा। In year 2010 when I just passed out, जब मैंने अपना ट्वेल्थ करियर पास्ड आउट किया, यानी कि जो हमारी सेकेंडरी एजुकेशन होता है, सभी का सपना होता है कि आफ्टर ट्वेल्थ हम लोग क्या परस्यू करेंगे, अपने ड्रीम्स को फॉलो करेंगे, चेज करेंगे and we will get a success. उसी रेस में, उसी जिद्दोजहद में मैं भी आया। आप लोग सभी लोग उसी समय और सभी लोग उसी दौर में हैं।
मेरा फैमिली बैकग्राउंड की अगर मैं बात करूं तो सभी लोग डिफेंस में हैं and everyone pushing me hard कि चलिए आप भी डिफेंस में जाइए, लेकिन I am not interested at all कि मुझे डिफेंस में नहीं जाना और कुछ ऐसा करना है जो आसपास के क्षेत्र में काफी कम ही लोग कर रहे हैं। 2010 में जब ये इंडस्ट्री ग्रो कर रही थी तब मैंने इस इंडस्ट्री को ज्वाइन किया और तब से लेकर के आज तक इस इंडस्ट्री में हर वो पहलू को देखता आ रहा हूं, हर वो अपग्रेड, इनोवेशन, ट्रेंड देखता आ रहा हूं जो इसके आप भी आभारी हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी एक छोटी सी शॉर्ट एंड कहानी कि किस तरीके से मैंने अपने करियर को अचीव किया। बात करें 10 साल से ज्यादा मुझे हो चुके हैं इस इंडस्ट्री में अपना योगदान देते हुए और चाहूंगा कि आगे भी अपने योगदान को समर्पित करता रहूं। जो भी शिक्षा या फिर जो भी ज्ञान मैंने अर्पण किया है वो आप लोगों तक पहुंचाता रहूं, आप जैसे शिक्षार्थियों तक पहुंचाता रहूं, ताकि आप जैसे नए युवाओं को एक प्रेरणा मिल सके कि इस भारत को आप लोग अपने स्किल के दम से आगे ले जा सकें। देखिए, स्किल की अगर बात की जाए तो एक ऐसी चीज है जिसको जो आपसे कोई नहीं छीन सकता। आप उसको डेवलप कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं और एक ऐसे स्तर तक ले जा सकते हैं जहां पर आप अपने आप अपना परचम लहरा सकते हैं। मैं आप लोगों से एक छोटा सा सवाल करना चाहूंगा, कितने लोगों ने केजीएफ देखी है? जस्ट हैंड रेज कीजिए बस। देखिए, केजीएफ का जो नाम है अपने आप में ही काफी पॉपुलर है और मैं जानना चाहूंगा केजीएफ कितने लोगों ने देखी है? क्या आप लोगों को पता है कि आपकी एज में और केजीएफ की मूवी की एडिटिंग करने वाले की एज में मात्र एक या दो साल का ही डिफरेंस हो सकता है? कितने लोगों को यह जानकारी पता थी? How many of you know this? मात्र 19 साल के लड़के ने केजीएफ चैप्टर 1, चैप्टर 2 दोनों चैप्टर्स को एडिट किया और आज देखिए कि केजीएफ को देखने वाला हर कोई उसके सिनेमेटोग्राफी यानी कि चित्रों को ये बोला जाता है, एक सिनेमेटोग्राफी को कहा जाता है कि पिक्चर दिखाने का जो तरीका होता है दैट्स वी कॉल्ड सिनेमेटोग्राफी, यानी कि वो जो सिनेमेटोग्राफी है उसकी प्रशंसा की जा रही है, यानी कि स्टोरी को दिखाने का तरीका, स्क्रीन पर जिस तरीके से आप वीडियो को देख रहे हैं उसका तरीका। वंडर्स की बात करें तो बहुत सारे वंडर्स हैं। मैं आप सभी लोगों से जानना चाहूंगा कितने लोगों ने कभी भी कोई एक फोटोग्राफ एडिट किया हो, एक पोस्टर design किया हो, एक इनविटेशन कार्ड design किया हो, आपके घर में बर्थडे पार्टी है, किसी का सेलिब्रेशन है, इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं आप, उसके लिए कोई भी कंटेंट आप लोगों ने कभी भी कैसे भी क्रिएट किया हो, ऐसे कितने लोग हैं? बहुत बढ़िया महिमा, वंडरफुल। अगर आप चाहें तो हाँ में भी या ना में उत्तर लिख सकते हैं अपना चैट बॉक्स में, प्लीज। थोड़ा सा इंटरेक्टिव बनाते हैं।
बहुत बढ़िया Joya, wonderful wonderful, very nice Karishma ji, बहुत बढ़िया Tanu, I got so many replies here, बहुत बढ़िया। जिसने नहीं किया कोई बात नहीं, पर जिन्होंने किया है उनके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। देखिए, दिस इज द फील्ड, एक ऐसा फील्ड है जो एंडलेस है, देयर इज नो एंड। अगर हम कहें कि हम शुरुआत बचपन से लेकर के आज तक हमने जितनी पढ़ाई पढ़ी वो सब खत्म हो गई, नहीं, ऐसा नहीं है। Everything is stable in somewhere, हर चीजें हमें कहीं ना कहीं योगदान दे रही हैं। आगे बढ़ते हैं। मैं अपने बारे में आप लोगों को बता रहा था कि 10 साल से ज्यादा मुझे इस इंडस्ट्री में हो गए हैं अपने योगदान को देते हुए। एनिमेशन इंडस्ट्री में, graphic design and VFX industry में। वीएफएक्स एक बहुत रोमांचक, यानी कि ये कह लीजिए कि जो चीजें आप लोग सोचते हैं माइंड में कि मुझे सुपरमैन बनना है, मुझे फ्लैश बनना है, या आपका कोई भी एक आइडियल सुपर हीरो हो, आपको उसकी तरह एक्ट करना है और वीडियो में अपने आप को उस तरीके से आपको रिकॉर्ड करके अपने आप को रिप्रेजेंट करना है। सो वीएफएक्स एक ऐसी कैटेगरी है जो आपको इसके लिए तैयार करती है। मैंने 2 से 2.5 साल चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में सर्व किए हैं, जहां पर मैंने देश और विदेश दोनों ही तरह के छात्रों को पढ़ाया है। और आप लोग जान करके हैरानी होगी कि मुझे सबसे ज्यादा पढ़ाने में जो इंटरेस्ट आता है, जो मैं करेज देखता हूँ, वो इंडियन स्टूडेंट्स में है, क्रिएटिविटी लेवल इंडियन स्टूडेंट्स में। देखिए, कहने को कहा जाता है कि गेम्स जितने भी मोबाइल गेम्स आप लोग खेल रहे हैं या फिर कंप्यूटर गेम्स जितने भी आप लोग खेल रहे हैं, ये यूएसए में बने हैं, यूरोपियन कंट्रीज में बने हैं, साउथ कोरिया ने design किया है, डेवलप किया है। लेकिन कभी इसकी बारीकी जानिएगा, बैंगलोर, पुणे, गुजरात का अहमदाबाद, ये 3 जगहें ऐसी हैं जहां पर इन गेम्स को design किया जाता है। डेवलप की बात नहीं कर रहा हूं मैं, design की बात कर रहा हूं। तो आप एक ऐसे देश में रहते हैं जहां हर एक चीज को पॉसिबल किया जाता है। देश विदेश की मूवीज जो आप लोग देख रहे हैं, हॉलीवुड मूवीज देख रहे हैं, इवन मैंने भी एवेंजर 1 में काम किया हुआ है। तो आप लोग जान सकते हैं कि आपके लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग समझ सकते हैं कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। <clears throat> बहुत बढ़िया। Freelancing for the multi brands, मैंने बहुत सारी फ्रीलांसिंग की, अभी फ्रीलांसिंग कभी भी फिलहाल करता रहता हूं जब भी मुझे मौका मिलता है, समय मिलता है अपने इस कार्य से। फ्रीलांसिंग में आप लोग अपना करियर बहुत अच्छे से बना सकते हैं। ये एक ऐसा मात्र फील्ड है जिसकी सबसे ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं फ्रीलांसिंग के लिए। आगे चलकर बहुत सारी चीजें मैं आप लोगों को बताऊंगा। पहले आप लोगों से कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेना चाहूंगा जिनकी आप लोगों को इच्छा है कि आप लोग जानना चाहें। प्लीज अपने क्वेश्चंस को अपने चैट बॉक्स में आप लोग लिखते रहिए, ताकि समय-समय पर मैं आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर्स देता रहूं। मैं जानता हूं सेमिनार की शुरुआत है, लेकिन क्वेश्चंस बहुत हैं आपके पास। All of you have so many questions related to the design, related to the presentation, related to the text.
एवरीथिंग जो भी आपके माइंड में है रिलेटेड टू द design, जो भी क्वेश्चंस हैं आपके माइंड में, please put down in the chat box. समय मिलते ही मैं आपके चैट क्वेश्चंस का रिप्लाई जरूर करूंगा। आगे बढ़ते हैं एंड टॉपिक पर आते हैं। देखिए, टॉपिक से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आप लोगों से जानना चाहूंगा। अभी मुझे हैंड रेज करके ये बताइए, कितने लोगों के मोबाइल फोन में एक कोई भी फोटो एडिटर इंस्टॉल्ड है? कितने लोगों के मोबाइल फोन में एक कोई भी फोटो एडिटर इंस्टॉल्ड है? काफी लोग हैं, बहुत बढ़िया। आपने ये एप्लीकेशन क्यों इंस्टॉल की? मेरा सवाल है ये, why you install a photo editing application in your cell phone or in your device? क्योंकि the question is why. बहुत बढ़िया, महिमा का आंसर है to edit pics. Anyone else? To edit photographs. Okay, because I like to edit, that's wonderful. Photos and video edit करने के लिए वंडरफुल, बहुत बढ़िया। पिक्चर्स को अट्रैक्टिव करने के लिए इट्स वन अनदर रीजन, ये कुछ अलग रीजन मेरे सामने आया। एडिटिंग करने के लिए एंड फोटोग्राफ्स को ब्यूटीफुल बनाने के लिए obviously that's real. Photo edit attractive करने के लिए काफी सारे देखिए सिमिलर हैं। अभी चलिए मैं आपसे टेक्निकली क्वेश्चन करता हूं। टेक्निकली क्वेश्चन इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आप लोग जब इस फोटो एप्लीकेशन को आपने इंस्टॉल किया हुआ है अपने मोबाइल फोन में, आप लोग यूज भी करते होंगे, तो मुझे केवल इतना बता दीजिए कि व्हाट इज हाईलाइट। जब आप हाईलाइट ऑप्शन पर काम कर रहे हैं या आप एक फोटो पर काम कर रहे हैं तो हाईलाइट का मतलब क्या है? What is highlight? अगर देखिए नहीं पता तो आप सिंपली लिख सकते हैं no, I don't know. No गलत, महिमा सॉरी, सॉरी पायल गलत, मैं अभी नाम नहीं लूंगा, ओके। नो नो नो, यही तो चीज है जो मेरे और आपके बीच में एक गैप है, and I want to fill this gap, because देखिए हम फिल्टर्स यूज करते हैं। हमने एक मोबाइल एप्लीकेशन में एक फोटो एडिटर ओपन किया, अपनी इमेज को कॉल किया, फोटो के देखा, ओके ये फिल्टर अच्छा लग रहा है, बस हम ये चीज देखते हैं, हम लोग ये मैच करते हैं। ये भी बहुत अच्छा कहा वैशाली जी ने, बिल्कुल अच्छे से बताया, ठीक है।
No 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 no, ये थोड़ा सा गलत हो गया। <clears throat> तो हम फिल्टर्स को देखते हैं, हम फिल्टर सेलेक्ट कर लेते हैं एंड दैट्स इट। बस इतना ही काम होता है। स्किन को स्मूथ कर लिया, थोड़ा सा कलर करेक्शन कर लिया, एवरीथिंग इज जस्ट दिस। हम जब भी एक इमेज पर काम कर रहे होते हैं बस इतना ही काम कर रहे होते हैं। गाइस, अगर आपको सारे ऑप्शंस का मतलब पता हो कि किस पार्ट पर क्या काम किया जाता है, ब्राइटनेस क्या काम करता है, कंट्रास्ट क्या करता है, हाईलाइट क्या करता है, saturation, warmth, value, what are the options, ये ऑप्शंस हैं क्या? अगर आपको ये चीज पता है, मैं डेफिनेटली बोलता हूं कि जो आप फिल्टर्स यूज कर रहे थे कल तक, वो फिल्टर्स यूज करना बंद कर दोगे। And this is 100% sure. So this is the wonder of graphic design. Actually यही दुनिया है, इस पूरे ब्रह्मांड में graphic design एक ऐसी चीज है जिसके बिना सब कुछ अधूरा है। चाहे वो इंडस्ट्री आपकी गेमिंग की हो, वो इंडस्ट्री आपकी मोबाइल, मोबाइल design एप्लीकेशंस की हो, वो इंडस्ट्री आपकी वेबसाइट डेवलपमेंट्स की हो या design की हो, डेवलपमेंट तो रहने दीजिए, design को मैं कंसिडर करूंगा, या वो इंडस्ट्री आपकी मूवी इंडस्ट्री हो, टेलीफिल्म इंडस्ट्री हो, शॉर्ट फिल्म इंडस्ट्री हो, एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री हो, कोई भी इंडस्ट्री हो, इवन इंडस्ट्रीज की बात की जाए तो एजुकेशनल इंडस्ट्री क्यों ना हो, एजुकेशन ही क्यों ना हो, कॉलेजेस क्यों ना हो, कहीं पर भी ऐसा नहीं है जहां graphic design अपना पार्ट एंड द रोल ना निभा रहा हो। कोई ऐसा क्षेत्र आज के समय पर मुझे तो ज्ञात नहीं जहां पर graphic design यूज ना होता हो। अगर आपको ज्ञात है तो प्लीज आप लोग अपने चैट बॉक्स में मुझे बताइए कि सर एक ऐसा फील्ड मुझे अभी समझ में आया है या ध्यान में आया है जहां graphic design यूज ही नहीं होता। I want कि आप सभी लोग इसका आंसर करें, ठीक है, ढूंढें, विचारें और फिर इसका आंसर करें। तब तक हम लोग आगे बढ़ते हैं और अपने सेमिनार की, webinar की शुरुआत करते हैं। कोई भी क्वेश्चन है, मैं फिर से कह रहा हूं, आप अपने चैट बॉक्स में लिखिए, I will reply and I definitely reply all the questions. आगे बढ़ते हैं। देखिए बीच में आप लोगों के, सभी लोगों के लिए सरप्राइज भी है, ठीक है। अभी मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगा एंड आप लोगों से चाहूंगा कि एक बार इस दृश्य को जरूर देखें और समझें कि क्या कहना चाह रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों की समझ में आ गया होगा। अगर हाँ, so please just raise your hands. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मैं ध्यान में रखूंगा and I will reply back. Riya, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आई विल रिप्लाई बैक। थोड़ा सा समय दे मुझे, 10 मिनट का, बस उसके बाद मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर करता हूं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
सभी की समझ में आया? Is it working और नॉट? क्या मैं शांत रह करके पूरा सेशन ले सकता हूं? जल्दी बताइए, क्या मैं शांत रह करके पूरा सेशन ले सकता हूं? नहीं। कैसे नहीं ले सकता हूं? आप लोग रीडिंग कर रहे हैं ना, मिस्टर बीन पर फोकस मत कीजिए। मैं जानता हूं सभी लोगों का चहीता है, सभी लोग इससे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, ठीक है। मिस्टर बीन पर ध्यान मत दीजिए इतना, टेक्स्ट को भी पढ़िए, टेक्स्ट पर भी ध्यान दें, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं और अब देखिए, आया समझ? मैं ऑफ द स्क्रीन हूं, मैं यहां पर यहीं पर हूं, ध्यान दीजिए, ठीक है, लेकिन ऑफ द स्क्रीन हूं। आया ना समझ? So this is the actual power of graphic design. मैं बस आप लोगों को इतना समझाना चाह रहा था, हालांकि मुझे बोलना तो पड़ेगा ही, वेबिनार है, आप लोगों के क्वेश्चंस भी लेने पड़ेंगे, लेकिन यही असल पावर है एक graphic design के। मेरे बिना बोले आप सारी बातें समझ जाएंगे, समय लगेगा लेकिन हाँ जरूर समझ जाएंगे, ऐसा नहीं कि नहीं समझेंगे। So this is the actual intelligence और the power of a graphic design. उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। कितने लोगों को अच्छा लगा कि किस तरीके से, देखिए आप एक इनविटेशन कार्ड भेज रहे हैं, आप उसमें बोल करके नहीं भेज रहे हैं कि प्रातः छह बजे भोज, आपने लिखा हुआ है वहां पर, आपने नाम लिखा हुआ है कि या तो शादी का समारोह है या बर्थडे है या हम कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, उसके क्या-क्या प्लानिंग्स रहेंगी, कौन सा वेन्यू रहेगा, क्या डेट रहेगा, क्या टाइमिंग रहेगा, everything is written in your card और इन योर design. आप उसको वॉइस मैसेज पर नहीं बोल रहे हैं ये सारी चीजें, आपने एक design किया हुआ है, आपने हर एक चीज, टेक्स्ट सब कुछ लिखा हुआ है, और वही सब चीजें यहां पर समझिए, the visual and the text, जो विजुअल्स होते हैं, जो टेक्स्ट होता है, इनका कोलैबोरेशन बनाता है विजुअल कम्युनिकेशन। क्या बनाता है? Visual communication. And I hope all you people understand now कि what is actually a graphic design. एक graphic design होता क्या है एक्चुअली, कितने लोगों को समझ में आया? How many of you understand this thing? Just give me hand raise. <clears throat> So अभी आप लोगों ने देखा कि विजुअल and the text creates your visual communication. हर ग्राफिक के अंदर या तो विजुअल होंगे जो आपको एक कम्युनिकेशन दे कर रहे होंगे, आपको एक मैसेज दे रहे होंगे, या फिर टेक्स्ट होगा जो आपको कम्युनिकेट कर रहा होगा related to the information. So yes guys, with the help of the text and the visual we understand the visual communication, और इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं द graphic design. आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसकी और बारीकियां, जैसे कि यहां व्हाट इज द सिंबल, ये क्या सिंबल है? प्लीज मुझे बताइए क्या सिंबल है ये? नो स्मोकिंग, वंडरफुल। सो यहां पर टेक्स्ट है, टेक्स्ट है क्या यहां पर? यस और नो? नो, टेक्स्ट नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग विजुअल की मदद से एक इंफॉर्मेशन समझ गए कि जहां भी हम इस बोर्ड पर यानी इस साइन को देखते हैं, हम लोग कम्युनिकेट हो जाते हैं, हम लोग अंडरस्टैंड कर जाते हैं कि this is the area where we don't do not have to smoke. ये एक वह एरिया है जहां पर हम लोग स्मोक नहीं कर सकते। तो ये चीज the understanding of visual is here. आपने देखा बिना टेक्स्ट के एक विजुअल से भी आपको एक इंफॉर्मेशन मिल रही है। What is this? Come to the next one. ये क्या है? सेकंड वन इज, बहुत बढ़िया साक्षी, सेकंड क्या है? This is your smile, always be happy. इसके अलग-अलग मतलब हो सकते हैं। कीप स्माइलिंग हो सकते हैं ना, अलग-अलग इंपॉर्टेंस हो सकती है, अलग-अलग मैसेजेस हो सकते हैं। एक केवल इस विजुअल के we can create so many messages और सो मैनी इंफॉर्मेशंस। अगेन यहां पर भी क्या नहीं है, टेक्स्ट नहीं है। So yes, without text we can communicate with the help of emojis. आज के ट्रेंड में हम लोग इमोजीज से बात कर रहे हैं। पहले के समय में शिल्पकार पत्थरों पर डिजाइन्स बनाते थे, इमेजेस बनाते थे। आप लोगों ने मूवीज देखी होंगी या आप लोगों ने मंदिरों में या फिर पुरानी जगहों पर जो मॉन्यूमेंटल प्लेसेस हैं हमारे, हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं, आप लोगों ने विजिट किया होगा and you see so many drawings and sculptures. आपने बहुत सारे स्कल्पचर्स देखे होंगे जो पत्थरों पर हैं, ठीक है। जो हमारा दीवारों पर बनाए गए हैं या फिर किसी भी तरीके से उनको डेवलप किया गया है। वो आपको पुराने समय की इंफॉर्मेशन आज के समय पर दे रहे हैं। पुराने कल्चर को आज हमें बताया जा रहा है with the help of those designs और those ड्राइंग्स, उन ड्राइंग्स की मदद से। सो, ये जो सिंबल का प्रोसेस है ये बहुत पुराना है, आज नहीं डेवलप हुआ। आज हम जानते हैं बिकॉज हम लोग व्हाट्सएप पर, Instagram पर और अदर सोशल मीडिया हैंडल्स पर हम लोग इमोजीज यूज कर रहे हैं, लेकिन ये प्रोसेस बहुत पुराना है, काफी सालों पुराना है, हजारों सालों पुराना है। सो यस गाइस, सिंबल्स आपको एक छोटा सा design, एक छोटा सा मैसेज डिलीवर करना है तो सिंबल्स यानी कि इस तरीके की ड्राइंग्स आपको हेल्प करती हैं उस मैसेज को कन्वे करने के लिए from one person to another person. Yes, definitely all structures explain something. Now what is this? Moving to the last one. So I can say thank you for joining me, thank you for coming here, thank you for to being kind. बहुत सारे सेंटेंसेस, बट एटलीस्ट यहां पर मुझे पढ़ करके समझ में आ रहा है what is this? This is thank you, just a gesture. लेकिन किस फॉर्मेट में? यहां पर इस समय मेरे पास में कोई भी design नहीं है। आई हैव टेक्स्ट हियर। यहां पर मेरे पास क्या है? टेक्स्ट है। So guys, what is graphic design now? अगर मैं ये क्वेश्चन अब आपसे पूछता हूं, what is graphic design? So please tell me the answer. What is graphic design? अभी अभी आंसर दिया मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको। मैं देखना चाहूंगा कितने लोग इसका सही आंसर दे पाएंगे। I am waiting for your replies, so please tell me what is graphic design? When we communicate through emojis, is it, I think it's a question, it's not the answer. Visual plus text, yes, wonderful. Come up, come up. Wonderful, Shushma, very nice. Visual communication. So what is graphic design? आज के बाद अगर आपसे कोई भी पूछे what is graphic design, so you have to answer visual communication. आपको क्या बोलना है? Graphic design क्या है? Visual communication है। Please always be memorize, always be remember this moment कि आज हम लोगों ने जाना कि आखिरकार एक विजुअल यानी कि एक इमेज और टेक्स्ट को अगर कंबाइन किया कर दिया जाए या फिर सेपरेटली इनको यूज किया जाए, so they are creating a visual communication, they are giving us a message. वो हमें एक मैसेज दे रहे हैं, एक इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। So yes, what is graphic design? Graphic design is visual communication. एक क्वेश्चन था, मैं नाम तो भूल गया, माफ कीजिएगा। क्वेश्चन था how can we become a great graphic designer. देखिए, graphic designer बनने के लिए सबसे मेन चीज क्या है वो आगे मैं चल करके डिस्कस करूंगा, don't worry. How a graphic design का प्रोसेस कैसे होता है, प्रोसेस क्या होता है ग्राफिक डिजाइनर्स का।
कौन से टूल्स आपको सीखने हैं। द फर्स्ट थिंग जो मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे मेन और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज वो ये है कि आप टूल्स सीख लीजिए, आप सब कर लीजिए, but at last you have to practice more and more, because there is so many competitors, बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स हैं आपके, and you have to defeat them all. आपको सबको डिफीट करना है। So practice is most important. एक ग्रेट graphic designer बनने के लिए आपको प्रैक्टिस और इनोवेशन ही आगे लेकर के जाएगा। आई होप कि मैंने आपके क्वेश्चन का आंसर कर दिया हो, ठीक, isn't it? So practice is most important. आपने जो पढ़ा, आपने जो सीखा, आपने जो किया, वो सारी चीजों का collaborated you have to design, you have to create, you have to innovate new ideas, और उन आइडियाज को you have to create in creatives. So this is how you can access everything. इस तरीके से विद द गिविंग टाइम और मेहनत और लगन से, यानी कि समय जरूर देना पड़ेगा आपको, तभी आप एक बहुत अच्छे graphic designer बन सकते हैं। graphic designer और बहुत अच्छे graphic designer में एक थोड़ा सा ही डिस्टेंस है, ज्यादा बड़ा डिस्टेंस नहीं है। आप अपनी एप्लीकेशन कैसे बनाएंगे? We are designers, we are not developer, first thing. लेकिन आप अगर डेवलपिंग जानते हैं, so yes you can develop also. ये क्वेश्चन था किसी का, मैं नाम भूल गया, माफी चाहूंगा, ठीक है। तो हम लोग डिजाइनर्स हैं, हम लोग एप्लीकेशंस को, वेबसाइट्स को हम लोग design करते हैं, हम उनके इंटरफेस को, यूआईज को design करते हैं। Designing, yes, this is my part, and whoever is the graphic designer उसका भी यही पार्ट है। तो हम लोग design करते हैं, डेवलपमेंट इज समथिंग एल्स। दोनों प्रोसेस की मदद से ही एक पूरा application, website design and develop होता है। नाउ टॉकिंग अबाउट, एक क्वेश्चन मेरे पास अभी अभी आया है कि what are the common mistake. सबसे मेजर मिस्टेक होती है वो होती है टेक्स्ट की, जो सभी लोग करते हैं। देखिए टेक्स्ट को कैसे पसंद किया जाता है, I think that will be funny, ठीक है। टेक्स्ट को ऐसे पसंद किया जाता है, हम्म, ये अच्छा नहीं लग रहा है, नहीं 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 ये बहुत अच्छा है, इसमें ना ऐसे ये चीज कमी है, नहीं नहीं ये देखो ना ये यू ऐसे चला गया, नहीं ये अच्छा नहीं लग रहा है, चेंज चेंज चेंज। और फिर कहीं जाकर के एक टेक्स्ट आपको बहुत ज्यादा पसंद आता है और उसमें आप अपने आप को तसल्ली देते हैं, चलिए ठीक है, पूरे लिस्ट में तो मुझे कोई अच्छा नहीं लगा टेक्स्ट, ये अच्छा लग रहा है तो मैं यही रख लेता हूं। आप ये नहीं देखते हैं कि आप इंफॉर्मेशन क्या देना चाह रहे हैं, आप ये देखते हैं कि टेक्स्ट कौन सा अच्छा लग रहा है, बस स्टाइल। तो हमें यही चीज सीखनी है। सबसे ज्यादा लोग, सबसे ज्यादा ग्राफिक डिजाइनर्स, सबसे ज्यादा यही एक सबसे बड़ी मिस्टेक करते हैं। कलर्स वगैरह ये सब चीज मिल जाती हैं, यू कैन अंडरस्टैंड कि हाँ देख करके विजुअली अच्छा लग रहा है कि नहीं, ठीक है। लेकिन टेक्स्ट के साथ सबसे ज्यादा यही दिक्कत की जाती है, सबसे ज्यादा यही एक ऐसा इशू है जो सबसे ज्यादा बार होता है।
आप एक मैरिज का कार्ड बना रहे हैं, ठीक है, आपने उसमें स्टैंडर्ड फॉन्ट लिया, बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे खड़ा हुआ है फॉन्ट कि आइए शादी है। सो आप क्या मतलब there is no feeling in the text basically, कोई फीलिंग ही नहीं है टेक्स्ट में। टेक्स्ट बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट खड़ा हुआ है कि हमारी शादी है, शादी में आना है। तो ये क्या चीज है? इट्स नॉट समथिंग ना। अब आप टेक्स्ट ऐसा यूज कीजिए ना, शादी में बुला रहे हैं आप किसी को, आप उसमें एंजॉय कर रहे हैं, एक पार्टी है, एक ऑर्गेनाइजेशन, आप एक इवेंट होस्ट कर रहे हैं, सो आप उनको अच्छे से निमंत्रण भेजिए, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड नो। एक ऑफिशियल लेटर में अगर आप इस तरीके के फॉन्ट्स यूज कर लें, एक गवर्नमेंट की तरफ से कोई लेटर है, कोई अप्रिसिएशन लेटर आ रहा है, आपने इस तरीके से देख लिया कि पूरा लेटर इस कर्सिव वे में है या राइटिंग स्टाइल में, इट्स नॉट वर्दी, उसका कोई मतलब नहीं बनता है। सो, हमें टेक्स्ट को बहुत ज्यादा सोच समझ करके यूज करना चाहिए कि हम किस इवेंट, किस पर्पस के लिए इस टेक्स्ट को यूज कर रहे हैं, ना कि ये okay this is not look good, ये बहुत अच्छा है, इसको यूज करेंगे, this is not. So text बहुत सबसे ज्यादा लोग गलती करते हैं वो टेक्स्ट में करते हैं। आई होप कि आप सभी लोगों को आंसर मिल गया होगा। आगे बढ़ते हैं। What are the major types of graphic? अगर एक graphic design की बात करें तो कौन से वो मेजर टाइप्स हैं जो graphic design को रिप्रेजेंट करते हैं, जो बताते हैं कि what is actually a graphic design. सबसे पहला इमेज बेस्ड graphic design, यानी कि जो इमेज केवल और केवल और इमेज होती है, उसमें टेक्स्ट नहीं होता है। सो वो जिसमें केवल और केवल टेक्स्ट होता है। दूसरे वो, तीसरे आपके, I think I just misplace the I, so I just add here, okay, image and the type based design. So yes, जिसमें इमेज भी है, टेक्स्ट भी है, दोनों ही के कोलैबोरेशन है, एंड दोज design, वैसे design जिसमें केवल सिंबल, logo या फिर logo टाइप, logo टाइप यानी कि एक टेक्स्ट से बना हुआ logo. सो ये चार मेजर प्रोसेस हैं, मेजर टाइप्स हैं जो आपके graphic design को रिप्रेजेंट करते हैं in all the stages, on all the stages. Moving to the next one, I hope all you people understand this all. पीछे, ठीक है। Now let's talk about the image based design. If I just talk about what is image based design. So designers develop images to represent the ideas their client want to communicate. Simply आप इसको फोटोशूट भी कर सकते हैं, आप इसको कंपोजिशन भी तैयार कर सकते हैं, यानी कि नंबर ऑफ इमेजेस आपने कोलैबोरेट किए and you create one composition, आप वो भी कर सकते हो। सो सिंपली बात यह है कि क्लाइंट, हुज क्लाइंट, यहाँ क्लाइंट कौन है?
एक डिजाइनर हमेशा एक क्लाइंट के लिए ही काम करता है, अपने लिए खुद काम नहीं करता है, करता है, लेकिन मोस्टली वो क्लाइंट के लिए काम करता है, यानी 98% वो क्लाइंट के लिए काम करता है। यहाँ क्लाइंट कौन है? हुज क्लाइंट? मैं आंसर चाहूंगा आप सभी से कि हुज क्लाइंट है, यहाँ क्लाइंट कौन है। तब तक आगे बढ़ते हैं, आप लोग आंसर दीजिए इस बात का, तब तक आगे बढ़ते हैं। डिजाइनर डेवलप करते हैं इमेजेस को to represent the idea of their client want to communicate, यानी कि उस आइडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए जिस आइडिया के माध्यम से क्लाइंट जो है कम्युनिकेट करना चाहता है अपने व्यूअर्स के साथ में। <clears throat> और यहां पर देखिए दो डिफरेंट फॉर्मेट्स हैं, एक क्लाइंट है, एक व्यूअर है। आप design करना जानते हो, एक, एक तीसरा स्टेज है। तो कितने लोग हैं? तीन लोग हैं, यानी कि me as a designer, he as a client and they as a viewer. आप किस स्टेज पर हैं आज ही मुझे बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक, वंडरफुल। आज ही मुझे ये बताइए कि आप कौन सी स्टेज पर हैं, आप व्यूअर हैं, आप क्लाइंट हैं, या फिर आप डिजाइनर हैं। Who are you? Just tell me now. Viewers, yes. तो व्यूअर्स को कम्युनिकेशन, यानी कि एक ऐसा design आपको देना है, इमेज के, केवल इमेज ही होनी चाहिए उस design में, एक ऐसा design देना है आपको जो इजीली अपने मैसेज को कन्वे कर सके। फॉर एन एग्जाम्पल, यहां क्या समझ में आ रहा है? In this particular image what you all people understand, क्या समझ पा रहे हैं आप लोग, सभी लोग? सेव ट्री, बहुत बढ़िया, very nice. Without a text you all people understand, बिना टेक्स्ट के आप सभी लोग समझ गए। तो एक message simply, save water. Now here what is this, ये क्या है? What is this guys? Come on fast. I I know कि आप लोग का फास्टेस्ट फिंगर है, तो देखते हैं फास्टेस्ट फिंगर में कौन फर्स्ट आ रहा है। सैड, बहुत बढ़िया Saumya, I think your name is Saumya Saifi, या ठीक है। Now what is this? Traffic, wonderful Payal. So this is the fastest finger here. Now what is this? यहां क्या हो रहा है? Car race? I don't think so. Police के साथ कौन रेस लगाता है? कार रेस होती है। Chasing, what is that? Chasing और the catching thief. Yes, fantastic. Now what are these two? ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं? रंगोली और the decoration, you can say anyone. ठीक है। Now what is this?
<laughs> Is it a decoration? No, I don't think so. That was, what is this? Living room. अब देखिए, अभी आप सभी लोगों ने बोला लिविंग रूम, ड्राइंग रूम, लेकिन मैं इसको अलग लैंग्वेज में बोलूँगा। This is interior. What is this? Interior. How many of you people connect yourself? कितने लोगों ने कनेक्ट किया? यही लैंग्वेज होती है एक डिजाइनर की। यही बातें आप लोगों को समझनी है आज, और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग समझेंगे कि ये क्या है, इंटीरियर है। What is this? This is a interior. अभी कोई ठीक है लिविंग रूम है, लेकिन हम लोग इस लैंग्वेज में नहीं बात करते। हम लोग क्या बोलते हैं, इंटीरियर है। Okay, and this is last, we have the world. So guys, कोई भी एक ऐसी इमेज नहीं थी जिसका आंसर आप लोगों ने नहीं किया। And this is really appreciable कि आप लोग कितना एक्टिव हैं, आप लोग कितना जुड़े हुए हैं अपने आसपास की चीजों से। दिस इज शो मी कि आप लोग कितना नॉलेजेबल हैं। सो दिस इज वंडरफुल कि आप लोग बिना बोले हर बात का जवाब देते चले गए, and that's really wonderful, that's really wonderful. So I want to appreciate one and all. Now what is this? This is text. So as we talk कि टेक्स्ट के माध्यम से टाइप बेस्ड इमेज, यानी कि टाइप्स के माध्यम से अगर हम किसी इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं, so that will be called the type based design. So in some cases designer rely on the word to convey a message. मैंने पहले बताया कि शादी है, समारोह है, कोई फंक्शन है, या कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, कॉलेज की तरफ से कोई डॉक्यूमेंट है। मैं कहना चाहूंगा मतलब जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स, ऑफिशियल में सब चीजें आ जाती हैं। सो, इस तरीके के डॉक्यूमेंट्स पे स्टैंडर्ड फॉन्ट होते हैं, स्टैंडर्ड टेक्स्ट होते हैं, बोल्ड हो सकते हैं, थिन हो सकते हैं, बट स्टैंडर्ड होते हैं, यानी कि जो स्टैटिक फॉन्ट्स होते हैं। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि जैसे कि आप रेस्टोरेंट में गए, आपने देखा स्टे हंगर एंड हम्बल, ठीक है, आप थोड़ी देर के लिए शांत हो गए, भले ही आपका ऑर्डर एक घंटे बाद आए, इजंट इट? ऐसा ही होता है, यस और नो? आपका ऑर्डर भले ही एक घंटे बाद आए, लेकिन आपका, आपने देखा आसपास बिल्कुल अच्छे से लाइटिंग बहुत अच्छी हो रखी है, आपने देखा टेक्स्ट, कुछ टेक्स्ट मैसेजेस आपने देखे, इमेजेस देखे, and you are feeling pleasant there. आप भूल जाते हो आप यहाँ कुछ खाने भी आए थे, ठीक है। So this is all about the designing, this is all about the designing, जो आपको सुकून मिलता है वहां बैठ करके, it's all about the designing, ठीक है। Stay hunger, stay hungry and humble. So ये text, this is an writing style. आपको राइटिंग स्टाइल देखिए किस तरीके का है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं टाइपोग्राफी। क्या बोलते हैं? टाइपोग्राफी, यानी कि इन अ राइटिंग और creative way you are writing a text.
आप जितने क्रिएटिव वे में एक टेक्स्ट को, एक फॉन्ट को, एक मैसेज को, टेक्स्ट मैसेज को राइट करते हो, उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? टाइपोग्राफी बोलते हैं। What we call that? Typography. Repeat after me, what we call that? Typography. So यहां पर जितना भी टेक्स्ट आप देख रहे हो, from here to here, everything is comes under typography. आप देख रहे हो यहां पर लेट्स टॉक टाइप, ओके, आप देख रहे हो यहां पर सैन फ्रांसिस्को, तो this is in a form of stair. आपको दिख रहा होगा ये फॉर्म ऑफ स्टेयर में, ओके। यहां पर आप देख रहे हो होन ओके प्लीज, कहां रहता है ये? पहले कहीं देखा है? जल्दी बताओ कितने लोगों ने देखा है? I want a reply quick. कितने लोगों ने देखा है होन ओके प्लीज? कहां देखा है? ट्रक के पीछे, यस, ठीक है, ट्रक के पीछे लिखा रहता है कि होन ओके प्लीज। सो आप लोग देखिए, this is also part of typography, because आपने टेक्स्ट को एक इंटेलेक्चुअल यानी एक डिफरेंट वे में लिखा हुआ है to communicate with your viewer. अब ट्रक के पीछे आप बाइक चला रहे हैं, ठीक है, आप जानते हैं ट्रक का साइज, ठीक है, और आपको जगह नहीं मिल रही, तो आप क्या करते हो? हॉर्न ओके प्लीज पढ़ा, तुरंत हॉर्न करते हो। ट्रक वाले ने देखा okay someone is behind me, side लगाया and you just passed out. So guys, this is the power, this is the way you communicate with the people. आप ये देखिए कि उस ट्रक के पीछे केवल एक इस मैसेज की वजह से कितने लोग उसको पास करते हैं with the help of horn only. I hope all you people getting me now. अब आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, दो चीजें हम लोगों ने समझ ली कि इमेज क्या है, इमेजेस के थ्रू आप कैसे मैसेजेस दे सकते हो, अपनी इंफॉर्मेशन, अपना बातें कैसे बता सकते हो। नाउ यू सी कि टेक्स्ट की मदद से आप कैसे बात कर सकते हो। Here is a cigarette, can you all people see this? दिख रहा है? Here is a cigarette, but क्या लिखा हुआ है? No smoking, no smoking, but in a form of a cigarette, in a form of a cigarette. So this is also a process of typography. Typography मैंने बोला the writing style, the creative you write, it will more in typography. जितना ज्यादा आप क्रिएटिव लिखोगे उतना ही ज्यादा आप टाइपोग्राफी में ले जाओगे। टीवी सीरियल सभी लोग देखते हैं, वेब सीरीज, वैसे तो अब जमाना वेब सीरीज का, टीवी सीरियल्स तो काफी कम लोग देखते होंगे, ठीक है। वेब सीरीज कितने लोग देखते हैं? How many of you watch web series? जल्दी बताइए। एवरीवन? यस, फैंटास्टिक, ठीक है, आप लोग देखते हैं। कोई भी एक वेब सीरीज बताइए जो अभी आपने लेटेस्ट देखी हो। चलिए मैं बताता हूं, आप लोगों ने माई वेब सीरीज देखी है, एम ए आई, माई, कितने लोगों ने देखी? Just raise your hands only. यहां देख रहा हूं काफी लोगों ने पहले से ही हैंड रेज किया हुआ है। Okay, stranger thing, sweet home, ठीक है।
इनके जो टाइटल्स देखे आप लोगों ने, कभी भी ऐसा देखा कि एक ही, एक ही फॉन्ट में, यानी कि इसी फॉन्ट में सभी के टाइटल्स हैं। स्ट्रेंजर थिंग भी ऐसे लिखा हुआ है, स्वीट होम भी ऐसे ही लिखा हुआ है, माई भी ऐसे लिखा हुआ आ रहा है, या Campus Diaries, whatever you are watching on the Netflix और on your web series, font ऐसे ही आने लगे तो देखोगे क्या? मैं कहता हूँ कल से ही बंद कर दोगे, कल से ही सब्सक्रिप्शन खत्म, फाड़ के फेंक दोगे, बोला गया खत्म, टाटा बाय बाय गो, ऐसा ही होगा ना। The first thing first, impression. The first thing first, impression. आपका फॉन्ट, मैंने बोला ना कि स्टोरी बता रहा है, पूरी स्टोरी, पूरी कहानी, लिखने का तरीका, पूरी कहानी बयां कर रहा है, आपको पूरी स्टोरी समझ में आ रही है because of the writing only. आपको एक्सप्रेशंस, इमोशन समझ में आ रहे हैं because of the writing style only और the curves only. So guys, text बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना ज्यादा, इतना ज्यादा कि एक बार को अगर इमेज भी ना हो ना तो आप टेक्स्ट के माध्यम से अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स, अपना message, everything you can deliver, but you have to know how to write और कैसे राइट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now let's talk about the image and the type based designs. Designer often combine images and typography to communicate a client. देखिए मैंने बताया, जैसे पहले भी बात की हम लोगों ने कि इमेज और टेक्स्ट को दोनों को कंबाइन किया जाता है ताकि आप एक अच्छा मैसेज ले सकें। Simply here we have an poster of Spiderman far from home. अगर ये स्पाइडरमैन को मैं हटा दूं, जो लिखा हुआ नीचे फार फ्रॉम होम, आप केवल इतना समझोगे कि स्पाइडरमैन है, ये समझ में नहीं आएगा कौन सा पार्ट है, क्या नाम है, कुछ नहीं, रिलीज कब हो रहा है, कुछ नहीं समझ में आएगा। बस इतना समझ में आएगा ओके स्पाइडरमैन है, अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया है, कौन सा। और ये अलग से दूं तो आप मैच भी नहीं करा पाओगे कि ये वाकई में इसी का है। टेक्स्ट अलग से दे दूं निकाल करके, ये लीजिए टेक्स्ट ये रहा, इमेज ये रही, अब आप बताइए कि ये वाकई में यही वाला है या अलग है। सो हम लोग नहीं बता पाएंगे, नो वन कैन टेल, कोई नहीं बता सकता। Because why, the reason is, the reason is क्यों देखिए हर तरीके के design जरूरी है। जैसे हमने बात की इमेज बेस्ड design की, हमने बात की टेक्स्ट बेस्ड design की, हम बात कर रहे हैं अब image and type based design की। तो हर तरीके के design अलग-अलग स्टेजेस पर जरूरी हैं। यस, ठीक है। The Grand Budapest Hotel, so there is, यहां पर आप देख सकते हैं we can do it. So text इतना इंप्रेशन नहीं डाल रहा है जितना क्या डाल रहा है, आपका विजुअल इंप्रेशन डाल रहा है, जितना विजुअल आपको मोटिवेट कर रहा है। अब जिम के अंदर आपने देखा होगा no gain no pain no gain, How many of you go to gym every day? कितने लोग जिम जाते हैं? प्लीज रेज योर हैंड्स। मैं यहाँ हैंड्स रेज देख रहा हूँ, क्या सभी लोग, आप लोग जिम जा रहे हैं? जितने लोगों ने भी हैंड रेज किया हुआ है, ओके फैंटास्टिक। तो जिम के अंदर इंसान इतना मोटिवेट गाने सुन के नहीं होता, पंजाबी गाने या इंग्लिश सॉन्ग्स चल रहे होते हैं फुल बेस में, उनसे इतना मोटिवेट नहीं होता है। वो जो पोस्टर लगे होते हैं ना दीवारों पर बॉडी बिल्डर्स के और उनके साथ में मैसेजेस होते हैं, उनसे बहुत ज्यादा मोटिवेट हो जाता है। इतना मोटिवेट हो जाता है वो अपने से डबल ट्रिपल वेट उठा लेता है। हाँ, अगले दिन भले ही ना आए, लेकिन मोटिवेशन लेवल देखो आप, आप गानों से मोटिवेट नहीं हो रहे होते हो, ठीक है, हाँ, लेकिन तब गानों से मोटिवेट होते हो आप, म्यूजिक से, ऑडियो से तब मोटिवेट होते हो आप जब आप अकेले होते हो, जिम में कोई पोस्टर नहीं है, ठीक है, ईयरबड्स आपने लगाए हुए हैं और गाना चल रहा है चक दे इंडिया, आज ही बहुत मोटिवेट हो जाते हो आप एकदम। So see the power, visuals कितना आपको मोटिवेट कर रहे हैं। सो ये मैंने छोटा सा एग्जाम्पल दिया। आप लोग देखते हैं बैनर्स पोस्टर्स को अपने रोड साइड्स पर, आपको पता नहीं है कि अचानक से आपको पता लगता है कि डी मार्ट या विशाल मेगा मार्ट में 50% ऑफ चल रहा है, और ये मैसेज नहीं आया, कोई मैसेज नहीं आया, व्हाट्सएप नहीं आया, कुछ नहीं आया, लेकिन आपने देखा रोड साइड पर ना 50% ऑफ लिखा हुआ है, विशाल मेगा मार्ट पर ऑफ है केवल अगले 3 दिन के लिए। अब वो कुछ खरीदना हो ना खरीदना हो, लेकिन आप वो 50% ऑफ के चक्कर में पहुँच जाते हो कुछ ना कुछ लेने के लिए। इज इट यस और नॉट? होता है ऐसा या नहीं होता है? केवल उस 50% ऑफ जो लिखा हुआ है विशाल मेगा मार्ट का, उसने आपको इतना एनकरेज कर दिया कि आप तुरंत के तुरंत वहाँ पहुँच गए। बोला कि हाँ ठीक है, मैं ये ले लेता हूँ, ये ले लेता हूँ, 50% ऑफ है, फटाफट पैक कराया, 50% off, yes I got the option. So see this is how, कैसे आपसे कम्युनिकेशन किया जा रहा है। Every day, every single minute आपसे ग्राफिक, टेक्स्ट, इमेजेस कम्युनिकेट कर रहे हैं every day. If I move to the next one, so you people see so many symbols here. Symbol and abstract represent of an idea or the identity. सबसे ज्यादा सिंबल हम लोग कहाँ देखते हैं, जल्दी बताइए। देखो सिंबल एंड द आइकन कहाँ देखते हैं सबसे ज्यादा? रिप्लाई, रोड्स पर सबसे ज्यादा तो रोड पर देखते हैं, इतना फोन में भी नहीं देखते, ठीक है, फोन्स पर देखते हैं, रोड्स पर देखते हैं, यस डेफिनेटली, ठीक है। सो जस्ट सी कि आप केवल उन सिंबल से, उन इमोजीज से, उन आइकन से अपना पूरा इंफॉर्मेशन आपको मिल जाता है। अगर आपको आपके फोन में टेक्स्ट टेक्स्ट लिख करके दिया जाए, इमेजिन कीजिए एक ऐसा रेवोल्यूशन आए कि एप्पल का आईओएस और एंड्रॉइड के ओएस में बहस छिड़ जाए, बोला कि सब आइकन्स हटा देते हैं, सब सिंबल्स हटा देते हैं, केवल टेक्स्ट देंगे, हैप्पी का टेक्स्ट देंगे, व्हाट्सएप लिखा है तो व्हाट्सएप का टेक्स्ट देंगे, मैसेज करना है सेंड के लिए आइकन नहीं देंगे, मैं क्या देंगे, सेंड का मैसेज वो देंगे, टेक्स्ट देंगे। मुझे गारंटीड बताओ कि अगर 100 करोड़ लोग व्हाट्सएप चला रहे हैं तो अगले दिन कितने करोड़ लोग व्हाट्सएप चलाएँगे? अगर ऐसा कुछ हो जाए तो टेल मी। देखो तान्या ने डिसाइड कर लिया कि कोई नहीं चलाएगा, सब बंद कर देंगे, नो वन, 10%, चलो ठीक है, किसी ने कहा 10% लोग चलाएँगे। Anyone else want to participate? कितने लोग चलाएँगे व्हाट्सएप? अगर मतलब आइकन्स खत्म, केवल टेक्स्ट टेक्स्ट है, हर जगह टेक्स्ट है, 50% लोग, 60, ठीक है। ये तो मैं मान सकता हूँ कि लोग धीरे धीरे ही कम होंगे ना, धीरे धीरे ही कम होंगे। कुछ लोगों को तो पता भी नहीं चलेगा कि अपडेट आया है, वो पुराने अपडेट्स पर ही काम कर रहे होंगे। 20%, चलो ठीक है। लेकिन ये देखो कि ये इंपैक्टफुल कितना है, जिस चीज के हम लोग एडिक्टेड हो चुके हैं, जिस चीज को हम लोग बार बार देख चुके हैं। आप लोगों ने एक चीज नोटिस की, आप Facebook, Instagram, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, कोई भी मैसेजिंग ऐप लो, कोई भी मैसेजिंग ऐप, सेंड का आइकन एक सही है, कलर चेंज हो जाए भले ही, कलर ग्रीन हो सकता है, व्हाट्सएप में ग्रीन हो गया, टेलीग्राम पर ब्लू हो गया, व्हाइट हो गया Facebook के लिए, Instagram के लिए अलग हो गया, लेकिन सेंड का आइकन एक ही है ना, वो तो अलग नहीं है। क्यों नहीं है? बिकॉज आप उसको याद रख चुके हो, आपके माइंड में वो मेमोराइज्ड है। अगर वो आइकन भी हल्का सा भी चेंज कर दिया तो मैं गारंटेड बोलता हूँ कल से आप लोग डरोगे कि सोचोगे कि ये वाकई में सेंड के लिए ही बनाया हुआ है। आप उसको पहले एक्सपेरिमेंट करके देखोगे, लेकिन आज आप आँखें बंद करके send. So this is actually why we need symbols. So this is why we need symbols. Actually हम लोग इसके आदी हो चुके हैं और कुछ चीजें बदली नहीं जा सकती, जैसे कि रोड पे स्पीड का सिंबल, पार्किंग का, ये चीजें बदली नहीं जा सकती। आप इंडिया में रहो या किसी दूसरी कंट्री में चले जाओ, पार्किंग का, नो पार्किंग का सिंबल एक ही है, पी और कट। स्पीड ब्रेकर का सिंबल एक ही है, चाहे आप भारत में रहो या बाहर चले जाओ, इनको बदला नहीं जा सकता, चेंज नहीं किया जा सकता। क्यों? अभी बताया थोड़ी देर पहले रीजन, जल्दी बताइए क्यों नहीं बदला जा सकता इनको? बिकॉज आपने, मैंने, इन सबने याद रखा हुआ है ये, हम लोग इसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और चेंज कर दिया तो प्रॉब्लम आ जाएगी बहुत बड़ी। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रॉब्लम ना आए उससे पहले आगे चलते हैं। सो गाइज, आपने सभी लोगों ने आइकन्स देखे होंगे, लोगोस देखे होंगे। And the logo, a symbol that may be a combination of image and a type. यानी कि देखो एक लोगो में दोनों ही चीजें हो सकती हैं, टेक्स्ट भी हो सकता है, इमेज भी हो सकती है, जरूरी नहीं है कि हो, बट कर सकते हो आप।
कितने लोगों यहाँ पर ऐसे आपको रिप्रेजेंट हो रहे हैं? कोई एक ऐसा लोगो बताओ जो यहाँ रिप्रेजेंट है आपके सामने, जो आपके सामने प्रेजेंट है और ये आपने देखा ही नहीं है कभी। ऐसा कोई है लोगो जो आपने कभी भी नहीं देखा? अगर नहीं तो प्लीज रिप्लाई नो। बहुत बढ़िया, आई गॉट अ रिप्लाई, एनवीडिया, चलो ठीक है। और, और कोई लोगो ऐसा एनवीडिया का? ठीक है, फंटास्टिक, वंडरफुल, ग्रेट, ठीक है। अब एक बात बताइए, what is logo? अब देखिए इतना हम लोगों ने जाना है, मैं उम्मीद करता हूं इस बात का तो आंसर आप कर ही सकते हो please. What is logo? Logo क्या होता है जल्दी बताइए, मैं देखना चाहूंगा कितने लोग इसका आंसर करेंगे। What is logo? फंटास्टिक, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छे, वेरी नाइस। काफी सारे नाम है, मैं नाम नहीं ले पाऊंगा, बट काफी लोगों ने मुझे जवाब दिया, बहुत अच्छा जवाब दिया, सही जवाब दिया। The identity of a brand कह लीजिए, प्रोडक्ट कह लीजिए, ऑर्गेनाइजेशन कह लीजिए, लेकिन क्या है? आइडेंटिटी है। What is that? That is the identity. So basically आप जितने भी लोगोज यहाँ देख रहे हो, चाहे वो ऑडी का है, टाटा का है, बीएमडब्ल्यू है, मर्सिडीज है, Starbucks, Domino's, KFC, Flipkart, Amazon, Myntra, Grofers, <clears throat> so on, बहुत सारे। ओके, सो ये सारे के सारे एक ब्रांड आइडेंटिटी है, यानी एक ब्रांड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अच्छा गाइज, एक चीज मैं आप लोगों को, लोगों से और पूछना चाहूंगा। ये जो लोगो आप देख रहे हैं, देखिए मैं इंडिकेट कर रहा हूं, ठीक है, कौन से लोगों को इंडिकेट किया है फटाफट से मुझे रिप्लाई में बताइए, चैट बॉक्स में बताइए कौन से लोगों को इंडिकेट किया हुआ है। इंटेल। क्या इस लोगों को मैं एनिमेट कर सकता हूं? हाँ या ना? यस और नो? क्या मैं इस लोगों को एनिमेशन कर सकता हूं इस लोगों का? यस और नो? नहीं, वाकई? चलिए ठीक है, आज ही इंटेल का आप लोग लोगो एनिमेशन जाकर के देखिए, उसके लोगों का एनिमेशन आपको दिख जाएगा, ठीक है। द थिंग इज, देखिए जब भी कोई एक design बनाया जाता है तो वो ये चीज माइंड में रख करके बनाई जाती है, चाहे वो लोगो हो, चाहे वो आपका इमेज हो कोई, या एक इंफॉर्मेशन हो, आपका पोस्टर हो, बैनर हो, व्हाटएवर, वो ये चीज ध्यान में रख करके बनाई जाती है या design की जाती है कि इन फ्यूचर अगर उसका एनिमेशन हमें बनाना पड़ा तो हमें उसके लिए रिक्रिएशन ना करना पड़े।
एग्री? समझ में आई ये बात? तो ये चीज पहले ही प्री प्लान की जाती है कि हमें कोई भी design अगर बनाना है तो वो ऐसा बनाना है कि आगे चल करके हम उसका एनिमेशन तैयार कर सकें। सो वो हर एक चीज रिक्रिएट नहीं करते हैं, दोबारा रिक्रिएट नहीं होता है, एनिमेशन रिक्रिएट होता है, एनिमेशन design होता है, yes, but logo will be the same, the design will be the same, everything will be the remain same, बस एनिमेशन किया जाएगा। ओके, आई होप कि ये वाला पार्ट आपको सभी को समझ में आया हो। टेक्स्ट से बेस देखिए, यहां पर ऐसा कोई logo है जो आपने पहले कभी ना देखा हो, पहले कभी ना देखा हो, ऐसा कोई logo आप लोगों को नजर आ रहा हो यहां पर? एबीसी, ठीक है, इट्स अ न्यूज चैनल, एक न्यूज चैनल है। आईबीएम ये एक, uh, आईटी कंपनी है। ओके, फेडेक्स, सो फेडेक्स जो है एक लॉजिस्टिक कंपनी है। अगर रेनबेक्स, uh, रेनबैक्सी की बात करूं तो रेनबैक्सी जो है एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है। ओके, कैनन के बारे में आप लोग जानते ही हैं, एंड सिप्ला भी एक, uh, आपका फार्मास्यूटिकल कंपनी है। ओके, <clears throat> सो बेसिकली मैं आप लोगों को यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि logo type are simple compose of type only, यानी कि टेक्स्ट के बिहाफ से आप लोगोज देख रहे हो यहाँ पर, और इसके बारे में तो कौन नहीं जानता, एवरीवन नो अबाउट गूगल, केवल टेक्स्ट है, there is nothing else, text है। अच्छा ये बताओ, गूगल से मुझे एक चीज याद आई, व्हाट इज गूगल? इसका आंसर कर दो बस, व्हाट इज गूगल, बस इसका आंसर चाहिए, नथिंग एल्स। फिर आगे बढ़ते हैं, फिलहाल आगे बढ़ ही लेते हैं, आंसर आप लोग करते रहिए। आई होप कि अब तक जितने भी हम लोगों ने चर्चा की, व्हाट इज graphic design, कि graphic design क्या है, what is, uh, <clears throat> what are the types of graphic design, और उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों को समझ में आया होगा कि व्हाट आर दिस, यस और नो। कितने लोगों को समझ में आया? बहुत बढ़िया, all you people getting, uh, giving me the right answer, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, वेरी नाइस। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। Now the second question is, second question is, how do we use graphic design? कैसे यूज करते हैं graphic design को? जल्दी किसी के पास कोई आंसर हो तो प्लीज आप लोग राइट कीजिएगा कि हम लोग graphic design को कैसे यूज करते हैं। बहरहाल तब तक मैं आप लोगों को आंसर देता हूं इसका, ठीक है। The first impression matter, whenever you designing anything, आपका फर्स्ट इंप्रेशन हमेशा मैटर करता है। What first impression matter always. अब ये इंप्रेशन क्या है? ये इंप्रेशन आपकी प्रेजेंटेशन, आपका वे ऑफ प्रेजेंटेशन।
आपने कोई भी चीज design किया, आपने पोस्टर design किया, बैनर design किया, होर्डिंग design किया, पैम्फलेट किया, विजिटिंग कार्ड किया, एबीसी एक्स्ट्रा कुछ भी design किया, the first thing is first कि आपको जो भी चीज आप design कर रहे हो उसकी जो प्रेजेंटेशन होनी चाहिए that should to be very pleasant, soothing होनी चाहिए, ताकि सामने वाले व्यूअर को समझ में भी आए और अच्छा भी लगे देखने में उसको। So yes, first impression matter always. Moving to the next one, your message matter. आपने जो भी design बनाया है, ए बी सी जो भी design बनाया है, पोस्टर है, बैनर है, उसमें जितना भी कंटेंट आपने प्लेस किया है, जितना भी इंफॉर्मेशन आपने प्लेस किया है, इमेज यूज की है, टेक्स्ट यूज किया है, कलर यूज किया है, everything should to be related to your content और योर मैसेज। आप जो भी मैसेज दे रहे हैं उसके रिलेटेड होना चाहिए, अगर नहीं है तो वो थोड़ा सा अजीब लगेगा। तो your matter, your message matter always. Yes, आप जो भी मैसेज दे रहे हैं वो मैटर करता है। So this is how you can use your graphic design very nicely, और इसी वजह से आपके graphic design को पसंद किया जाता है और लोगों के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, the consistency equals to the credibility. बहुत सिंपल है, अब बार बार हजार बार उसको बनाते रहिए, रीडिजाइन करते रहिए। प्रोसेस पर जब हम आएँगे तब मैं आप लोगों को और भी इन डिटेल और भी इन डेप्थ बताऊँगा कि व्हाट इज कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी क्यों जरूरी है और क्रेडिबिलिटी। देखिए, आज आपका एक Instagram पेज है, उस पर मान लेते हैं कि 50 लोग हैं, 50 लोग, 50 लोग हैं जो आपको फॉलो करते हैं, अज्यूम कर रहे हैं, ठीक है, मैं जानता हूं आप लोगों के ज्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, बट अज्यूम करते हैं एक रैंडम नंबर 50 लोग हैं। अब ये, ये बताइए कितने लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो चाहते हैं कि महीने दो महीने के अंदर मेरे फॉलोअर्स 50 या 60 से बढ़कर के हजारों में पहुँच जाएँ। How many of you want? कितने लोग चाहते हैं? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन किया है आयशा ने, वेरी नाइस, और इसका आंसर मैं जरूर दूँगा। एनएफटी बहुत जबरदस्त चीज है, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा इन ब्रीफ बताऊँगा व्हाट इज एनएफटी, ठीक है, और इसके लिए ये भी बताऊँगा कि किस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है। एक graphic design के अला-, अलावा भी आपको एक प्रोसेस चाहिए जो आपके पास होनी चाहिए। So yes, we will discuss, but till now yes. <clears throat> So सबसे पहली बात कि आप अपने Instagram को कितने समय के लिए यूज करते हैं, कितना प्रोडक्टिविटी आपके Instagram चैनल पर है, यानी कि मैं बात कर रहा हूं पोस्ट के बारे में, पोस्ट्स के बारे में। आप कितनी पोस्ट देते हो Instagram पर, आप 10 पोस्ट डालते हो, 20 पोस्ट डालते हो, महीने में कैसी पोस्ट डालते हो, रिलेटेड टू द व्यूवर्स डालते हो, नहीं डालते हो, ये सारी चीजें बहुत जरूरी हैं। सो यस, जितने कंसिस्टेंसी यानी जितने लगन से मेहनत से आप काम करोगे उतना ही आपको आउटपुट मिलेगा in form of credibility. I hope all you people got me. कितने लोगों को समझ में आया? How many of you understand this कि जो भी पोस्ट आप लोग डाल रहे हो, पहली बात अगर आपका पर्सनल अकाउंट है, I am not talking about your personal account, I am talking about your interest. आपका इंटरेस्ट क्या है, आपका बिजनेस है, आप अपने बिजनेस पर फॉलोअर्स चाहते हो, गेन करना चाहते हो, तो इंफॉर्मेशन बिल्कुल सटीक होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने एक पेट, आपका पेट हॉस्पिटल है suppose to be, okay, and आप उसमें क्या-क्या चीजें डालेंगे, जैसे कि पेट केयर प्रोडक्ट्स डालेंगे आप उसमें, ठीक है, पेट केयर प्रोडक्ट्स में उनके, आ, जैसे कि आपका पेट ट्रेनिंग्स के लिए हो गया, ठीक है, ये चीज डालेंगे, डेली अपडेट्स डालेंगे, डेली पोस्ट जानते हैं, डेली पोस्ट फैक्ट्स डालोगे कि फैक्ट्स क्या है, how we can treat the dogs nicely, dogs को कैसे अच्छे से रख सकते हैं, क्या उनके टेक केयर करना है, everything related to the dogs और द पेट्स ओनली। वहाँ ह्यूमन की बात ही नहीं करेंगे, इंसानों की बात ही नहीं करेंगे, ठीक है, इंसानों की बात भी करेंगे तो डॉग्स के रिलेटेड ही करेंगे कि एग्रेशन क्यों आता है पेट्स को, उसके रिलेटेड बात करेंगे कि ह्यूमंस को क्या चेंज करना चाहिए उसके लिए बात करेंगे, इधर उधर की बात नहीं करेंगे। So the thing is you have to be consider what actually you are looking for. आप जो भी चीज, जो भी इंफॉर्मेशन अपने पेज पर दे रहे हैं, पोस्ट में दे रहे हैं, इन फॉर्म ऑफ इमेज दे रहे हैं, everything should to be relative, relate to your content. आपके कंटेंट से रिलेट होना चाहिए सारी चीजें। Moving to the next one, efficient communication of ideas. देखिए कहानी में अगर मैं आपसे ये कहूं कि आपको कहानी सुनानी है तो आप कैसे कहानी सुनाओगे, कैसे कहानी सुनाएंगे हम लोग? चलिए मैं बताता हूं हम लोग कहानी कैसे सुनाते हैं। हम लोग कहानी सुनाते हैं, एक था राजा, एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। ऐसे ही सुनाते हैं? या कहानी हम लोग ऐसे सुनाते हैं कि एक राजा होशियारपुर से रहने वाला था, उसने रानी से शादी की जो कि होशियारपुर के आसपास के ही किसी गाँव की थी। नाम ये था, उम्र ये थी, राजा के चेहरे पर एक निशान लगा हुआ था। राजा बहुत जंगी था, बहुत दयालु भी था। ऐसे सुनाते हैं हम लोग। नो, कहानी को शॉर्ट और main major points, bullet points जिनको हम बोलते हैं, केवल मेजर पॉइंट्स रखते हैं। हम लोग कभी कहानी को डिटेल में नहीं सुनाते हैं। सो यस, एफिशिएंट कम्युनिकेशन, यानी कि केवल उतनी ही बात करो जितनी जरूरी है, बाकी की चीजें मत डालो, बाकी के मैसेजेस मत करो, बाकी के इंफॉर्मेशन को एक्सप्लोर मत करो, केवल उतनी ही बात करो जितनी जरूरी है। So yes, efficient communication of ideas is very much required to create a good graphic और अ क्रिएटिव। एक अच्छा क्रिएटिव अगर आपको बनाना है तो आपको ये चीज फॉलो करनी पड़ेगी कि बिल्कुल वही बातें लिखिए जो बातें रिलायबल हैं, जो रिलेट करती हैं कंटेंट के लिए या व्यूअर्स के लिए, जिसके लिए आप बना रहे हैं उसके लिए रिलेट करती हैं, बस वही चीजें लिखें। ठीक है, I hope all you people understand this all, समझ में आया होगा। Next, creative skills of communication. हम लोगों ने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले कि टेक्स्ट आपको ऐसा यूज करना चाहिए, वैसा यूज करना चाहिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टेक्स्ट, इमेज वही रखो जो आपके इंफॉर्मेशन को इजिली वन टू अनदर पहुँचा रही है, और इमोशंस और एक्सप्रेशंस वही हैं जो आप बताना चाहते हो। आपकी इमेज भी आपके इमोशंस को, एक्सप्रेशंस को चेंज कर सकती है, आपके मैसेज डिलीवरी को आपका टेक्स्ट स्टाइल चेंज कर सकता है। So yes, we have to be look at once before finalizing the design. Design को फाइनलाइज करने से पहले एक बार जरूर देखो कि हाँ, जो मैंने उसमें स्किल्स अपने, जो अपना design मैंने बनाया हुआ है कि उसमें जो मैंने डेटा यूज किया है, इज इट रिलेवेंट, वो इमोशंस, एक्सप्रेशंस वही शेयर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। So yes, creative skills communication, यानी कि आपकी क्रिएटिव स्किल्स, आप जितना क्रिएटिव उसको बनाएँगे, जितना आप उसमें इमोशंस अपने एक्सप्रेशंस को यूज कर पाएँगे, आपका व्यूवर्स उस एक्सप्रेशंस और व्यूवर, व्यूवर उन्हें इमोशंस को गैदर कर पाएगा, मैसेज को समझ पाएगा। ऐसा भी नहीं करना है कि बहुत ज्यादा क्रिएटिव बना दिया, इतना क्रिएटिव बना दिया कि ना ही तो हमें नहीं समझ में आ रहा है, ना ही क्लाइंट की, और व्यूवर की तो बहुत दूर की बात है। ठीक है, हम समझा रहे हैं कि ओके नहीं ये ऐसा ही है, ये this is this, so no we don't have to do this. Yes, but we have to use the creative skills, यानी क्रिएटिविटी स्किल्स, यानी कि आप उसमें इनोवेशंस कर सकते हो, अपडेट्स कर सकते हो, but we be with your emotions, idea, message and your output. इन चारों के हिसाब से ही आपको काम करना पड़ेगा। <clears throat> Before going through this thing, I would like to say to, uh, my colleague here कि प्लीज uh, आप फॉरवर्ड कर दीजिए अपना जो हमारा पास में आज का क्विज के लिए है। कितने लोग तैयार हैं, रेडी हैं क्विज के लिए? How many of you are ready for the today's quiz? <clears throat> तो आप लोग देख सकते हैं कि आप लोगों के पास एक लिंक आ चुका है और इस लिंक पर आप लोग क्लिक करके अपने क्विज को फिलअप कर सकते हैं। देखिए, क्विज पे आगे चलने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जो कल की क्विज के विनर्स थे, कितने लोग चाहेंगे कि हमें पता लग जाए कि who will be the winner, कौन बता, कौन ऐसा है जो, कितने लोग हैं ऐसे जो जानना चाहेंगे इस बात को कि कौन है विनर। कल की क्विज की बात कर रहे हैं हम लोग। और कौन कहता है कि मैं हूं, कौन कहता है कि मैं हूं और कोई नहीं है, मैं ही हूं विनर, बस I am the winner. अच्छा देखो, ये हैंड रेज करके नहीं बताना है, ये लिख करके बताना है। मैं यहां पर देखिए मैसेज नहीं बता रहा हूं किसी को, लेकिन ये आपको लिख करके बताना है कि सर मैं ही हूं विनर, बाकी और कोई भी विनर नहीं है, ओनली मी। अरे बाप रे, ये कैसे एक ने सही बोल दिया है। I think the name is correct, I think. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। This is something very nice, this is something very nice. I don't want to disappoint anyone, but yes, here we have the winners of the last day quiz, last day webinar के क्विज के विनर्स मेरे सामने हैं। And I want to introduce who win the t-shirt and the certificate of as a winner. जिनको टी-शर्ट और सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है उनका नाम है, बैकग्राउंड में मेरे थोड़ा सा सस्पेंशियल साउंड चलना चाहिए था, so that will be look very more real, isn't it? ऐसा होना चाहिए था कि नहीं? So there are two more winners as an uh, number 2 and the number 3. We have two more in the row, but the winner of the competition is the who win the t-shirt of the Safalta and the certificate is Srishti Sharma. Is she here? Please just raise your hand, Srishti Sharma. I congratulate to Srishti Sharma is the winner of the t-shirt and the certificate.
Congratulations, Srishti, for winning this. And please, आज भी आप लोगों के सामने जो क्विज है, please participate and put your efforts to win more. Is Srishti is there? Please just write something, yes or no, so we can understand. <clears throat> And the winner of the certificates, not this time this, uh, uh, t-shirt here. Uh, we have an, uh, certificates, uh, here for the second and the third. So I'm giving the name of the second one, and he win the certificate from, uh, the Safalta, and the name is Shagun Balian. Congratulations, Shagun. Congratulations. Are you there, Shagun? Shagun Balian? Wonderful. Very nice. And the number third one who win the third rank and win the certificate as well. And she is, I'm making suspense. Okay, no issue. And she is Riya Thakur. So congratulations once again to Riya Thakur. She win the third rank in this quiz competition. So I congratulate to all the winners. Thank you for the participation. Thank you for your well and efforts. Thank you, everyone. But this is not the end. We have to start it now. I congratulate to everyone. Thank you. Thank you. <clears throat> Can we move ahead? I think ये ब्रेक, uh, जरूरी था थोड़ा सा, काफी इंफॉर्मेशन थी जो आपको स्टोर करनी थी अपने 56 दिमाग में। क्या ये सही है? इतना ही, इतना ही टेराबाइट है हमारे माइंड का, हमारे ब्रेन का इतना ही टेराबाइट है? कितने लोग एग्री करते हैं? I think so. So I think I have to give you, uh, more time about, uh, related to this. So please fill up your, uh, part <clears throat> quiz form. Please fill it up. Once you're done, we will start or we will resume.
Very nice, very nice, Payal. You can also say here, you done. If you're done with the form, if you're done with the quiz, so you can also reply here. आप लोग रिप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। In between if you have any question, जो लोग फिल कर चुके हैं, अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है इस दौरान आप लोग अपने क्वेश्चंस यहाँ पर राइट डाउन कर सकते हैं and I am ready to give you the answers. Please go on if you have any question related to. और एनईएफटी के बारे में एक क्वेश्चन था, अगर आप सुन रहे हैं तो मैं एनईएफटी के बारे में आपको बनाना, बताना चाहूंगा। एनईएफटी इज अ प्लेटफॉर्म जहां पर आप लोग अपने design को रजिस्टर करा सकते हैं और ये ऐसे design होते हैं बहुत यूनिक, यानी कि जो पहले से है ही नहीं, यानी ये समझ लीजिए बिल्कुल न्यू, ब्रांड न्यू। और इस डिजाइनिंग के लिए यू मस्ट नो स्केचिंग। इस design के लिए आपका स्केचिंग जानना बहुत जरूरी है, because once you sketch, once, once you draw, आपने जो ड्रॉ किया, आपने जो स्केच किया, so that you, that how, that's how you can represent. <clears throat> ऐसे ही आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। तो एनएफटी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो एनएफटी design को बूस्ट कर रहे हैं। बिहेंस है उसमें से एक, आर्ट स्टेशन है उसमें से एक। तो ये एनएफटी ऐसा नहीं है कि केवल टू डी होना चाहिए, थ्री डी होना चाहिए, स्टैटिक होना चाहिए, नो, आप टू स्टैटिक भी बना सकते हो, टू डी बना सकते हो, थ्री डी बना सकते हो, it's all up to you. Okay, so the thing is basically कि एनएफटी design बहुत यूनिक होते हैं और बेसिकली एनएफटी design में लोगोज को बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। मतलब कि इस तरीके के design होते हैं ये कि इनमें आप, अ, करेक्टर्स और क्रिएचर्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हो। मैंने काफी सारे design देखे हैं तो जहां पर ये लोग क्रिएचर्स को design करते हैं, लोगोज बनाते हैं। जैसे आपने स्पोर्ट्स लोगोज देखे होंगे तो स्पोर्ट्स लोगोज में बहुत ज्यादा एनिमल्स को यूज किया जाता है बिकॉज दे आर पावरफुल। तो yes, NFT design are very very useful. If you are interested in NFT, please I request कि आप स्केचिंग भी करें। अगर आपका स्केचिंग है सो प्लीज आप कर सकते हैं NFT. Very nice. <clears throat> I will, I will do that, Payal, don't worry. Okay, ठीक है, इट्स अ पार्ट, एप्लीकेशंस इसका पार्ट है पीपीटी का, so you will understand everything. Anyone else, uh, if any question, so please ask me in this particular only. ठीक है, अभी बताया जाएगा।
Okay, so I got the result. So I want to announce the results. Uh, first thing first, first वाला बताएं या third वाला बताएं? So I am just, uh, telling one the third one who win the third rank. And, uh, yes, she's winner of the certificate, and I want to congratulations in advance. And she is Ritu Chaudhary. Ritu Chaudhary, congratulations, dear, for winning the certification, and you perform really very well. You deserve or you reserve the third rank. So the second rank, who hold the second rank? Any guesses? So no more time. Let me tell you. The second rank holder is Nikki Panwar, and she hold or the reserve the second rank in this quiz competition. Congratulations, Nikki. You win the certificate. Congratulations. And Ritu holds the third rank. Nikki holds the second rank. Now the term, and now the time is announced to the first one who win the first. And she is the winner of certificate as well as the t-shirt of Safalta brand. And the first winner is who hold the first rank and the winner of the competition of this quiz is Payal Garg. She scored 10 out of 10. Yes. So the winner of this quiz is Payal Garg, and I want to congratulations to all the participants, all the winners who win this competition, who participate in this competition. I want to congratulate and thank to everyone. Thank you, everyone. Thank you, thank you. <clears throat> So let's move ahead, guys, and let us discuss the use of graphic design. What is the use of graphic design? Graphic design का use क्या है? Let me show you the use of graphic design कहाँ कहाँ use हो रहा है। देखो, मैंने कुछ ही पार्ट्स यहाँ पर लेकर के आया हूँ आप लोगों के सामने। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, अ, यूज किया जाता है graphic design, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में यूज किया जाता है, ऑन सोशल मीडिया हम लोग हर दिन देख रहे हैं, yes we have so many. In digital marketing we use the graphic design to publish the ideas, publish the, uh, news. Corporate identity इसमें यूज किया जाता है, पैकेजिंग में, प्रिंटिंग मटेरियल्स, ऑनलाइन आर्ट्स जहां पर banners, blogs writing, content writing, if you interested in the cloth industry. So guys, ये कुछ चुनिंदा इंडस्ट्रीज हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी कहा था, इन स्टार्ट मैंने पहले भी कहा था आप लोगों को कि प्लीज एक ऐसी इंडस्ट्री मुझे सर्च करके ला करके दो जहां graphic design यूज ना किया जाता हो।
सो ये कुछ इंडस्ट्रीज हैं जो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा रहा हूँ, कुछ ही दिखा रहा हूँ, ठीक है। In this industry we use, these are the most, uh, <clears throat> most usable industries जहां पर graphic design को यूज किया जाता है। I will, I will, uh, uh, Aisha, okay, how you can start as an uh, become a, like a NFT कैसे शुरू कर सकते हो? सिंपली आज ही स्टार्ट करो एक यूनिक क्रिएचर बनाना, प्लीज स्टार्ट कीजिए, ठीक है। और उसको कलराइज करने के बाद आपके पास स्केचबुक नाम का एक एप्लीकेशन होता है। If you have the tab, अगर आपके पास एक टैबलेट है तो आप स्केचबुक नाम के एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहीं पर स्केच कीजिए, वहीं पर आप <clears throat> ड्रॉ कीजिए। और Behance, B E H A N C E, please write it down, ठीक है, इस नाम को लिख लीजिए। On Behance you can publish your NFT. Once you got the approval, you got the copyrights as well, आपको उसके कॉपीराइट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। पहले ये चीज करके देखिए, एनएफटीज पर बोली लगती है, ये बात ध्यान रखना। Yes, radio is also, also a part, <clears throat> but I didn't include everything here ना, मैं यहाँ सारी इंडस्ट्रीज नहीं इंक्लूड कर सकता था, इसलिए मैंने टॉप मोस्ट इंडस्ट्रीज को इंक्लूड किया जो सबसे ज्यादा यूज की जाती है। <clears throat> एनईएफटी के लिए बोली लगती है, यानी कि एनईएफटी एक ऐसा design मान लीजिए कि एक ऐसी पेंटिंग मान लीजिए आप जिसके लिए आप मुंह मांगी कीमत वसूल सकते हैं, ठीक है। सो उसका प्लेटफॉर्म मैंने आपको बता दिया बिहेंस, जहां से आप एज एन स्टार्ट कर सकते हो। उसके बाद तो बहुत सारे हैं, अपवर्क है, फ्रीलांस है, फाइवर है, जहां आप अपना ये काम डाल सकते हैं। <clears throat> मैं शेयर करवा दूंगा, ठीक है, आफ्टर दिस वन, इस, uh, webinar के बाद मैं शेयर करवा देता हूं, ओके, डोंट वरी, ठीक है। You all will got the links, yes, fantastic. <clears throat> आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट मेजर पार्ट्स क्या क्या हैं, मेजरली मैं बात कर रहा हूं मेजरली बहुत सारे हैं, this is something, okay. Graphic design में आपका पोस्टर design है, कैटलॉग्स है, आप विजिटिंग कार्ड बनाते हो, ब्राउशर्स हैं, stationery materials like pen, paper, T shirt, note pads हो गए आपके, and this all, okay. <clears throat> Emailers, standees, letter heads, WhatsApp marketing, magazine designs. आप लोग emailers, how many of you people understand the emailer? कितने लोगों को पता व्हाट इज ईमेलर? बताइए, what is emailer guys? I will share, I will share. I, I just request to, uh, if someone is there here listening me, so please just open the behance dot net, uh, and, uh, please share the link.
Yes, yes, there is someone who will share the link. Okay, so don't worry. <clears throat> Behance.net, and, uh, just share that link particularly in the chat box if it is possible to, or otherwise I have to operate <laughs> here, so I don't want to, uh, discommunicate myself. So इसलिए मैं नहीं कर पा रहा हूँ अभी, but I will, don't worry, in the last 10 minute or the last 5 minute I will share that link, so don't worry. चलिए तब तक आगे बढ़ते हैं। So guys, this is all, uh, this is the some parts where we, what we are using emailer, someone's whose email. The thing is, देखो यहाँ पर बात क्या है, ईमेलर्स एक मैसेजेस होते हैं, इस तरीके के मैसेजेस होते हैं, जैसे HDFC बैंक ने आपको ईमेल भेजा कि 7.5% पे होम लोन मिल रहा है, आज ही अवेल करें, ठीक है। आपने आर्चीज स्टोर से आपका, आपने सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है, नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है, तो जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट मैसेजेस होते हैं या इंफॉर्मेशन होती हैं, आप लोग लिंक देख सकते हैं। This is the link to the Behance, so please just check it out. So इस तरीके के <clears throat> ऑप्शंस होते हैं, ओके। और वो मैसेजेस, वो मेल्स आपके पास आती हैं बिना बुलाए, बिकॉज आपने उनकी वेबसाइट को कभी ना कभी सर्च किया होता है, कभी ना कभी एक्सेस किया होता है अपने ईमेल आईडी के माध्यम से। So they got the information of your mail ID, they send you the emailers. तो ईमेलर एक इंफॉर्मेशन, एक पोस्टर है जहां पर प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिलती है related to the product, upcoming products, best products, best deals, कुछ इस तरीके से, ठीक है। आपके पास फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मिंत्रा, ऐसे बहुत सारे ईमेलर्स आते रहते होंगे, ईमेल्स आते रहते होंगे। ऐसा कितने लोगों के साथ होता है? जस्ट रेज योर हैंड्स। कितने लोगों के साथ होता है कि फ्लिपकार्ट का मेल आ रहा है, अमेजॉन का मेल आ रहा है, होता है ना? So why, this is why, because we subscribe, हमने उनको सब्सक्राइब किया हुआ है और उसकी वजह से हम लोगों को ये मेलर्स आते हैं उनके न्यू प्रोडक्ट्स के, न्यू ओपनिंग्स के बारे में। <clears throat> बहुत खतरनाक चीज है। The process of graphic design, process क्या है? अरे हमने डिजाइनिंग समझ लिया कि डिजाइनिंग क्या होती है। कितने लोगों ने समझा कि व्हाट इज डिजाइनिंग? सच बताइएगा, how many of you understand what is graphic design? मुझे लगता है कि शायद ही कुछ बचा हो कि graphic design बस अब करना ही बाकी रह गया है, कि graphic design बस अब करना ही बाकी रह गया, बाकी तो हम लोग समझ गए कि एक्चुअली में graphic design होता क्या है, ठीक है। लेकिन ये प्रोसेस क्या है, व्हाट इज द प्रोसेस? काम कैसे करते हैं लोग, पैसा कैसे कमा लेते हैं? स्टैंडी, स्टैंडी के बारे में बता देता हूँ, चलो ठीक है। स्टैंडी आप लोगों ने देखा होगा, अपने कॉलेजेस में भी देखा होगा, कोई फंक्शन है, ठीक है, और मान लेते हैं कि एक सम्मेलन है, ठीक है, मैं एबीसी नाम ले रहा हूं, आपने देखा होगा एक स्टैंड आपको ऐसा पोस्टर मिलता है, खड़ा हुआ मिलता है, स्टैंडर्ड मिलता है। देखे ऐसे पोस्टर्स जो छोटे से होते हैं, इतने से होते हैं, खड़े हुए होते हैं, बेस से, जमीन से खड़े हुए होते हैं। यस और नो? कितने लोगों ने देखे ऐसे posters? How many of you see those posters? जल्दी बताइए।
Yes, so those posters are known as what? क्या बोलते हैं उन पोस्टर्स को? उस पर इंफॉर्मेशन लिखी होती है, क्या बोलते हैं उन पोस्टर्स को? स्टैंडीज बोलते हैं। Very nice Payal, very nice. क्या बोलते हैं? स्टैंडीज बोलते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा what we call them. So yes, the process of graphic design. एक graphic designer की प्रोसेस क्या है, उसको एक्चुअली में काम कैसे करना है, काम करता कैसे है वो। सो गाइस, सबसे मेजर बात यहां समझने वाली है कि क्लाइंट के पास एक प्रोडक्ट है जो वो बेचना चाहता है या खरीदना चाहता है, या एक मैसेज है जिसको वो इंफॉर्मेशन को स्प्रेड आउट करना चाहता है। ये क्लाइंट के पास है। किसके पास है? किसके पास है? क्लाइंट के पास है ये, ठीक है। नेक्स्ट, वो कहां आता है, किसके पास आता है? डिजाइनर के पास आता है, यानी मेरे पास, आपके पास, और ना जाने हमारे जैसे कितने सारे डिजाइनर्स हैं उनके पास क्लाइंट आता है। वो बताता है जिसके पास स्किल्स हैं उनकी डिजायर्स, उनके मैसेजेस की इंफॉर्मेशन को फुलफिल करने के लिए। So yes, has the skill to edit, organize and arrange given information into a creative and visually pleasing solution. So ये किसके पास है? ये मेरे पास है, आपके जैसे डिजाइनर्स के पास है और हमारे दूसरे डिजाइनर्स के पास है। ये स्किल्स उनके पास में है, यानी डिजाइनर के पास में ये स्किल्स होती है कि जो उनका मैसेज है ना, जिसका किसका, ये क्लाइंट का मैसेज है, जो क्लाइंट का मैसेज है वो हम लोग आगे कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं, ठीक है। अब एक डिजाइनर क्या करता है, उस डिजाइनर को मैसेज मिल गया, इंफॉर्मेशन मिल गई कि okay ABC, this is what I have to do. Now brainstorm करता है। वो क्या करता है? रिसर्च करता है। क्या करता है? आर एंड डी। क्या करता है डिजाइनर? क्या करता है? आर एंड डी करता है। यानी वो देखता है कि जो मैसेज मुझे मिला है design करने के लिए या प्रोडक्ट जो मुझे मिला है design करने के लिए, वो प्रोडक्ट कितना ज्यादा सिमिलर है टू द मार्केट, उसको मार्केट में कैसे लोगों ने पहले रिप्रेजेंट किया हुआ है, कैसे मैसेजेस, कैसे design, कैसे क्रिएटिव्स यूज किए हुए हैं। तो वो हम क्या करते हैं, experiment with the different images, typeface, illustrations and etcetera. हम लोग क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, और एक्सपेरिमेंट्स बिना रेफरेंसेस के नहीं होते। तो market research is also a part of brainstorming. How to reach the intended audience, what do they respond to, how can we attract the their attraction, attention. तो सीधी सी बात यह है कि क्लाइंट सबसे पहले जो भी उसके पास प्रोडक्ट है वो एक डिजाइनर के पास लेकर के आता है कि this is the product you have to design. वो डिजाइनर जिसके पास स्किल्स हैं उस design को बनाने की, वो प्रोडक्ट को लेता है, प्रोडक्ट पर काम करता है, ब्रेन स्टॉर्म करता है, मार्केट रिसर्च करता है कि मार्केट में एक्चुअली क्या ट्रेंड चल रहा है, लोगों को क्या पसंद है, कलर्स कैसे चाहिए, टेक्स्ट कैसे चाहिए, illustration कैसे चाहिए, हर एक चीज पर वो पहले क्या करता है, फोकस करता है, आर एंड डी करता है। और उसके बाद क्या करता है, वो उसको design करता है और design करने के बाद वापस से क्लाइंट को भेज देता है।
क्लाइंट उसको रिव्यू करता है, क्लाइंट को कुछ चीजें कमी लगती है तो वो उसको बताता है कि this things should to be update, ये चीजें अपडेट होनी चाहिए, वो चीजें फिर अपडेट होती हैं, फिर उसके बाद वो ऑडियंस तक पहुँचती हैं। सो, ये प्रोसेस इतनी बड़ी प्रोसेस नहीं है, बहुत छोटी सी प्रोसेस है। क्लाइंट यानी कि मैं सपोज कीजिए कि मुझे कोई जरूरत है, प्रोडक्ट बनवाना है, कोई पोस्टर design करवाना है, डिजाइनर यानी कि आप जिसके पास वो स्किल है जो प्रोडक्ट पोस्टर design कर सकता है। मैंने आपको इंफॉर्मेशन दी कि मुझे इस चीज पर प्रोडक्ट या फिर पोस्टर design कराना है, आपने उसको मुझे design करके दिया, लेकिन उसके लिए आपने आर एन डी की, आर एन डी में आपने पता किया कि लोगों को कौन से कलर्स पसंद आ रहे हैं, कैसा टेक्स्ट चाहिए लोगों को, कैसा प्रेजेंटेशन चाहिए, आपने design करके मुझे दिया, मुझे उसमें चेंजेस समझ में आए, मैंने चेंजेस आपको बताया, आपने चेंजेस करके वापस दिए, और फिर वो फाइनली ऑडियंस के पास पहुँच जाता है। So this is the process, लेकिन ये छोटी है, थोड़ा इलेबोरेटेड वे में समझते हैं। पहले होती है ब्रीफिंग। किसी भी design, किसी भी प्रोडक्ट की पहले क्या की जाती है? ब्रीफिंग की जाती है। क्या की जाती है? ब्रीफिंग की जाती है। In the briefing stage is usually the intel conversation और the consultation between the client and the designer. ये किसके बीच में हो रही है? बस क्लाइंट और डिजाइनर के बीच में चर्चा हो रही है कि what is the product, product क्या है, क्या चीजें हमें चाहिए होती हैं। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव्स पर बात की जाती है, यानी प्रोजेक्ट के ऑब्जेक्टिव पर बात की जाती है कि टारगेट, आ, हमारा जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट है वो क्या है एक्चुअली में। उसके बाद में ऑडियंस की बात की जाती है कि हम किस तरह के, किस नेचर के, बिहेवियर के या फिर इमोशंस, एक्सप्रेशंस के ऑडियंस के साथ हम लोग अपने प्रोडक्ट के, प्रोडक्ट को शेयर करना चाहते हैं। एक्सपेक्टेड आउटकम यानी कि रिजल्ट्स क्या आएँगे इसके, ठीक है, कैसे आप इसको एग्जीक्यूट करोगे। उसके बाद एक टाइम दिया जाता है जो कि क्लाइंट की तरफ से हमें प्रोवाइड होता है, ठीक है। क्लाइंट एक टाइम देता है कि टाइम और deadline, what will be the time, कितना टाइम लगेगा आपको इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए। मान लीजिए चार दिन का आपको समय मिला तो चार दिन आपके टाइम हो गया, आपकी डेडलाइन हो गई। उसके बाद एक बजट तैयार किया जाता है। बजट कौन बताता है? डिजाइनर बताता है। पहले क्लाइंट बताता है कि मैं आपको चार सौ रुपए दे सकता हूँ एक पोस्टर बनाने के लिए। फिर आप कहते हो नहीं, चार सौ रुपये में मेरा काम नहीं होगा, आई नीड समथिंग मोर, क्योंकि पोस्टर में काफी काम है। सो यू कैन नेगोशिएट, यहाँ आप नेगोशिएट कर सकते हो, जिसको हम लोग बोलते हैं डिजाइनर कोटेशन। तो डिजाइनर एक क्या दे देता है? कोटेशन दे देता है finally. So this is the process of briefing. ये पूरा प्रोसेस होता है ब्रीफिंग के दौरान, ये पूरा तरीका होता है how you manage, how you convey your message to the client, to the designer. Client और डिजाइनर के बीच में क्या बातचीत होती है।
नेक्स्ट बात करते हैं design को लेकर के क्या काम किया जाता है। Design is the most time consuming stage यहाँ पर, क्योंकि पूरा design आपका एग्जीक्यूट किया जा रहा है। Area is required a lot of trials, बहुत सारे ट्रायल्स होते हैं, एरर्स निकलते हैं, कमियां निकलती हैं, उन कमियों को बार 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 रिवाइज किया जाता है। Well, lot of back of the forth communication between the design and the client, बहुत सारा कम्युनिकेशन होता है, बातचीत होती है। जैसे मैंने बताया, जब तक design फाइनलाइज नहीं हो जाता है तब तक बार बार उसमें चेंजेस, अपग्रेडेशंस, रिव्यूज <clears throat> किए जाते रहते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, design को प्रिपेयर करते हैं, यानी डेवलपमेंट करते हैं। डिजाइनर रिव्यू द ब्रीफ, उसने ब्रीफ को पढ़ा, समझा और उसके हिसाब से वो उसको प्रिलिमिनरी design तैयार करके देता है क्लाइंट को। ठीक है, तैयार करता है design को, ब्रीफ के अकॉर्डिंग प्रेजेंट करता है। प्रेजेंटेशन में design present the solution and explain the decision to the client, यानी कि डिजाइनर जब प्रेजेंट कर रहा होता है तो वहां पर जो भी कमियां होती हैं उन कमियों को क्लाइंट्स वहीं पर बता देते हैं कि ये चीज हमें यहाँ पर नहीं चाहिए, आप इस चीज को बदल दीजिए या इस चीज को ऐड कर दीजिए। ये सारी चीजें प्रेजेंटेशन स्टेज पर होती हैं। जब आपने design कर लिया, आपने प्रेजेंट किया उसको, प्रेजेंटेशन के बाद जो भी चेंजेस मिले उसके बाद आप क्या करते हो, उसकी रिफाइनमेंट करते हो। What will you do? Refinement. क्या कर रहे हैं अब आप उसकी रिफाइनमेंट। सो गाइज, ये प्रोसेस समझ में आ रहा है? How many of you understanding this process basically? कितने लोगों को समझ में आ रहा है ये प्रोसेस? बहुत आसान है। आपके पास ब्रीफ होना चाहिए, आपके पास ब्रीफ है, उसके बाद आपने काम करना है। आपने काम किया, आपने क्लाइंट को दिखाया, क्लाइंट ने बोला थोड़े बहुत चेंजेस हैं, वो चेंजेस आपने किए, चेंजेस किए, रिफाइनमेंट में वो चेंजेस होते हैं। एंड देन उसके बाद का जो प्रोसेस आता है, यानी जब आप रिफाइनमेंट्स करके दे देते हो, चेंजेस करके दे देते हो, तो डिजाइनर आर्ट वर्क पे काम करता है। बेसिकली अब आर्ट वर्क पे काम होता है। The designer prepare the artwork file and provide a proof. क्या दे रहा है वो? प्रूफ दे रहा है, जिसको हम सोर्स फाइल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोर्स फाइल। ठीक है। अब what is the final project will look like, कि फाइनल प्रोजेक्ट कैसा दिखाई देगा। देखिए, डिजाइनर ने design किया, design का प्रूफ दे दिया, design दे दिया, ठीक है। अब वो दो तरीके से रिप्रेजेंट होता है मार्केट, ठीक है, या तो वो हार्ड कॉपी में आएगा या फिर वो ईमेल में देगा। किसको दे रहा है? क्लाइंट को। आप डिजाइनर हो, आपने design तैयार कर लिया परफेक्टली, ठीक है। अब आपने क्या किया, अपने design को भेजा, या तो हार्ड कॉपी में भेजोगे या ईमेल के माध्यम से भेजोगे। किसको भेजा? क्लाइंट को। किसको दिया? क्लाइंट को। क्लाइंट ने उसको अप्रूवल किया, अप्रूवल करते के साथ ही वो कहाँ चला गया? प्रोडक्शन के लिए। कितने लोगों को समझ में आ रहा है?
Yes, why not, why not? कितने लोगों को समझ में आ रहा है कि प्रोडक्शन क्या होता है? प्रोडक्शन में यहाँ यानी कि जहाँ पर हम लोग उसका फाइनल आउटपुट देख रहे हैं। Okay, now on the production stage, in production stage आपको प्रिंटिंग मिलता है कि आपको प्रिंट design कराना है, पब्लिशिंग यानी ऑनलाइन या डिजिटली आपको उसको प्रिंट करना है, ठीक है। फाइनल आउटपुट, और आपके पास में एक फाइनल आउटपुट आ जाता है। Correct? So this is how a process work actually. ये एक तरीका है जिस तरीके से पूरा प्रोसेस काम करता है। स्कोप इन graphic design, अगर मैं बात करूँ कि स्कोप्स क्या हैं graphic design के, तो बहुत क्विकली मैं आप लोगों को इससे गेट गो थ्रू करूँगा। <clears throat> तीन तरीके से graphic designer काम करता है। फ्रीलांसर यानी घर बैठ करके काम करता है, अपने लिए काम करता है और मल्टीपल कंपनीज के साथ काम कर सकता है। इन हाउस यानी कि किसी एक कंपनी के लिए काम करेगा, किसी एक बैनर के अंडर काम करेगा, ठीक है। और एड एजेंसी यानी कि वो खुद की एक एड एजेंसी ओपन कर लेगा, नंबर ऑफ अपने जैसे कुछ ग्राफिक डिजाइनर्स लेगा और एक छोटा सा स्टार्टअप या बिजनेस स्टार्ट कर देगा। So that is comes under the ad agency. <clears throat> Okay, moving to the next one. So there are so many salaries here जो कि आप लोग देख सकते हो। अगर बात की जाए एक फोटो एडिटर की तो वो सालाना एवरेज सैलरी 2.92 लाख रुपीस है। अगर बात की जाए एक मैट पेंटर आर्टिस्ट की तो दे विल गेट 20,000 अप्रोक्सीमेटली और एवरेजली, ठीक है। एक फोटोग्राफर की अगर सैलरी देखी जाए तो that is, uh, three lakh ninety one thousand. Photo, Photoshop operator, जो लोग फोटोशॉप चलाते हैं, they are earning, uh, averagely, this is average, okay, ये ज्यादा भी है, ऐसा नहीं है कि ये इतनी है, ज्यादा भी होती है। एवरेजली वो 1.8, ठीक है। अगेन फोटोशॉप एडिटर की salary, we have an updated salary, this is 2.2। This is the digital painting artist, जो लोग डिजिटल पेंटिंग करते हैं, आर्टिस्ट जो होते हैं, they are earning 18,553 rupees monthly, okay. And सबसे बड़ी बात, जो लोग पोस्टर बनाते हैं, पोस्टर में सबसे ज्यादा पैसा, सबसे ज्यादा, तो they can earn up to 18 lakh rupees as a year. पूरे साल में वो 18 लाख तक का पैकेज ले सकते हैं। Moving to the next one, so there we have a more salaries here. वही matte painting 20,000, art, this is very senior job, senior, uh, designation, ये बहुत, uh, सीनियर डेजिग्नेशन है जो कि अर्न करते हैं 12.7 लाख पर एनम। illustration आर्टिस्ट की बात करें तो 2.2 लाख, यानी कि illustration स्केचिंग आर्टिस्ट की अगर हम बात करें तो they can earn 2.2 lakh per annum. Photo editors again, okay. Now tools for the graphic design, अगर बात करें टूल्स कौन से कौन से हैं, देखिए यहाँ पर दो तरीके से graphic design हम लोग कर रहे हैं, मोबाइल पर और डेस्कटॉप पर, ठीक है। सो आगे अभी हम बात करते हैं कि मोबाइल के लिए कौन से हैं। मोबाइल में आप कैनवा यूज कर सकते हो for the graphic design, like posters, banners, templates, pamphlets बनाने के लिए। You can use Snapseed for the photo editing, KineMaster to the video edit. Again we have the GoDaddy for the graphic creative design.
You can use Adobe Lightroom photo editing के लिए। सिमिलरली फोटो एडिट अगर आप करना चाहते हो अडोबी फोटोशॉप एक्सप्रेस है, डिजाइनर है। So these are the some applications, ये कुछ एप्लीकेशंस हैं जो आप लोग अपने मोबाइल पर यूज कर सकते हो if you really interested in graphic design only. So these are the some applications. Moving to the next one, we have an desktop के लिए कौन सी एप्लीकेशंस हैं। So we have an Adobe Photoshop, Illustrator, Corel Draw, InDesign, Premiere and After Effect. तो Premiere Pro is a video editing, ये वीडियो एडिटिंग के लिए यूज होता है, and After Effect is for VFX, यानी कि इफेक्ट्स बनाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। प्रिंटिंग के लिए, प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग के लिए, तो प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग के लिए हम लोग इनडिजाइन का यूज करते हैं। So these are the some applications which you can use on your mobile और आइदर ऑन योर डेस्कटॉप। ये कुछ एप्लीकेशंस हैं जो हम लोग यूज कर सकते हैं। डेजिग्नेशंस की बात करें तो डेजिग्नेशन तीन स्टेजेस में है आपका, लोअर, मीडियम एंड हायर और द सीनियर, ठीक है। लेट्स सी कि मीडियम में हम लोगों के पास में, लोअर पर हमारे पास में क्या-क्या डेजिग्नेशंस है। अगर स्टार्ट किया जाए तो illustration आर्टिस्ट होते हैं, असिस्टेंट मैनेजर्स हैं, सीनियर लेआउट आर्टिस्ट है, इंटरफेस डिजाइनर्स हैं, लेआउट डिजाइनर्स हैं, हेड वेब डेवलपर्स हैं, junior multimedia developers and the graphic design trainers. So these are the sum of, uh, the lower, uh, hierarchy, basically the lower level का जो career hierarchy in graphic design. We have an a middle, so, uh, assistant art director, assistant art production association, associate, uh, broadcast designer, logo designer, senior illustrator manager. We have an, a head of a photography department, head content developer. So basically आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर डेजिग्नेशंस के लेवल जो हैं इंक्रीज हो गए हैं। Okay, so yes, these are the some most, uh, जो कि आपके सेकंड स्टेज पर यानी कि मिडिल लेवल पर आपको मिलते हैं ये डेजिग्नेशंस। और जो हायर डेजिग्नेशंस हैं वो हैं graphic art manager, creative director, senior art director, art production manager, hands on graphic designers, brand identity developer and the print production manager. So guys, यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से graphic design, what is graphic design, why we use the graphic design, scopes of graphic design, where we use the process of the graphic designing, and now the designations of the graphic designing. Let me complete this all and the best production houses. देखो, there are a lot of India में बहुत सारे प्रोडक्शन हाउसेज हैं, आप लोगों ने सभी प्रोडक्शन हाउसेज के बारे में सुना भी होगा। You already heard about the Balaji, Dharma Production, Eros. और देखो कोई प्रोडक्शन हाउस ऐसा नहीं है जो बिना graphic design के काम करता हो। Red Chilli, Ramoji, Reliance Entertainment, Saregama. So these are the famous production houses in India जहां पर आपका graphic design and video editing का काम होता है। <clears throat> Viacom 18, Yash Raj Film, we have an Excel Entertainment, NIG, Nandiwala, Grandson, Salman Khan production houses, Erka, T Series के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, and the Phantom. So guys, these are the some production houses which is in in India. और यहाँ पर आप लोग as an graphic designer, as an video editor, as an VFX artist, you can work with these brands. Now let's talk about the Safalta offers in a graphic design course. Safalta के पास में तीन कोर्सेज हैं, जिसमें सबसे पहला है हमारे पास में बेसिक graphic design course, जो कि आपका ओनली फॉर द मोबाइल है, जिसमें सेवन एप्लीकेशंस आप पढ़ रहे हैं, थर्टी लाइव थर्टी आवर का लाइव इंटरेक्टिव सेशंस होते हैं, जिसमें कैनवा है, KineMaster, Snapseed, Adobe Lightroom, Photoshop Express, Designer and the Studio. Moving to the next one, we have an, uh, also for the desktop वालों के लिए, and if you want to be advanced graphic design course, so that is for the desktop only, 90 hours के live interactive classes हैं। And this is for the Adobe <clears throat> के सूट है हमारे पास पूरा, Adobe Photoshop, Illustrator, Corel Draw, InDesign and the Premiere Pro. So yes, these are for the desktop के लिए. Okay, now we have an, one more upcoming pro, uh, program, and that is After Effects program, 35 hours का live interactive sessions we have in this, and this is for the VFX. If you want to join the VFX industry, so yes, we welcome you all and you can join here. Okay, now moving to the what more in you get in this course basically, आप लोगों को और क्या ज्यादा मिलता है? Wonderful. <clears throat> ठीक है, so the getting आपको फ्रीलांसिंग, देखिए freelancing is the most valuable, ये कह लीजिए कि सबसे ज्यादा रेस्पेक्टेबल जॉब है। If you work as a freelance, तो आपका फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स दिलाने में we going to help you out. We have an committed mentorship, lifetime access of the course. You have everything, whatever you have in a workshops with the industry experts, exciting club activities and the live competitions, because this is hands-on. So आप लोग पूरा hands-on practice out करते हो। Affordable fees, avail to the international and the national competitions. You have a virtual studio too. We have a more to, uh, to come up, recorded, uh, backup classes, completion course certificate, industrial training, and this all. Now you can see we have and a bunch of expert or the legends are from the industry. बहुत सारे लोग हैं, उसमें से जैसे कि अंकुर गुप्ता सर हैं, manager and the digital tech of the KPMG. Arnab Roy, he's a senior art director and the CGI marketing. We have an Abhijit Kinni, founder of Abhijit Kinni Studio. Puneet Chawla, Anil Reddy, Shilpa, uh, Shilpi Samson, and the Ashish Mall. So we have so many master sessions to get an access in the world of designing and more knowledge in of the field of the designing. Okay. And, uh, let me show you, these are the some testimonials which we got from the students.
That's great. And this is the work. Students का वर्क है ये. So you can see. जो मैं हमारे graphic design के स्टूडेंट्स हैं उनका वर्क है ये. And you can all see this the work here. Can I forward? Okay. There are more work here. Again, the UI design. This is UI design. So I think you all people got each and every information related to the graphic design, isn't it? If you have any questions, so please do ask. आप लोग पूछ सकते हो अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन है. So I am here to give you an answer. But this is it from the my side. I think I took a lot, uh, बहुत समय ले लिया मैंने आप लोगों का, पर उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को कुछ ना कुछ जरूर समझ में आया होगा graphic design से related, what is the field, scope क्या है, जॉब्स कैसे हैं, कौन-कौन से टूल्स हैं and all. I hope all you people understand this, all the nuances of the graphic design. If you have any questions, so please, I welcome you all. If no, so this is the it. And I really thank to everyone who ever joined me for this wonderful session. Uh, you all, uh, <clears throat> आप सभी लोगों से मिलकर के अच्छा लगा। उम्मीद करता हूँ आगे भी कुछ ऐसे अच्छे से सेशंस लेकर के आऊँ। अब प्रैक्टिकल सेशंस के थोड़ा सा मैं चाहूंगा कि प्रैक्टिकली आप लोगों को थोड़ा सा इंकरेज किया जाए, इंफॉर्मेशन दिया जाए, how you can work practically with the graphic design. So yes, this is it for the today, and thank you for joining me. We'll, uh, we'll be in a touch. Thank you everyone. Take care and bye-bye. See you later. Thank you everyone. Thank you Reshma ma'am for this kind and wonderful opportunity. Thank you. Thank you.
Hello.
Yes, yes, you are audible, ma'am.
Okay, hello sir, आपका जो बहुत ही अच्छा सेशन हमको लगा है ग्राफिक्स के बारे में, तो बिल्कुल ही इतनी जानकारी नहीं थी जितनी आज आपने दी है। और क्योंकि हमारा गर्ल्स कॉलेज है और स्टूडेंट्स को शायद इतनी अवेयरनेस भी नहीं थी कि वो घर बैठ के भी इतना काम कर सकते हैं। जैसे आपने फ्रीलांसर के बारे में बताया कि बच्चे घर से भी अपना काम कर सकते हैं। और मिस्टर जो दिनेश जी सर, आपके मिस्टर ग्रेट सर हैं, जिन्होंने ग्राफिक डिज़ाइनिंग के बारे में हमें बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी है, उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। मिस्टर तरुण कुंडल सर, जो कि कल उनका digital marketing का जो सेशन था वो भी बहुत यूजफुल था और हमें इन दोनों के बारे में आप लोगों ने बहुत ही कहना चाहिए इंपॉर्टेंट जानकारियाँ दी हैं। और आगे मेरे स्टूडेंट्स का भी ये है कि वो आगे इसको करना चाहेंगे फुल कोर्स, तो हम आपसे संपर्क करेंगे। अमर उजाला टीम का बहुत बहुत धन्यवाद कि जिन्होंने मुझे बताया कि
Thank you, ma'am. Thank you. Thank you for the kind, kind gestures. Thank you.
कल का हाँ, इस टाइप का वो कुछ कर रहे हैं, वरना हमें ये जानकारी अच्छा लोग ये कोर्स कराते हैं। और आपके फैकल्टी से मिलकर भी मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप अमर उजाला के साथ जुड़े हुए हैं। हम लोग पिछले दो सेशन से लगातार जुड़े हुए हैं, तो मुझे काफ़ी विश्वास था कि आपके यहाँ से जो भी सेशन होगा काफ़ी हेल्पफुल होगा, इसलिए ये हम लोगों ने आपसे अपॉर्चुनिटी दी कि भाई आप हमारे यहाँ ये सेशन कर दीजिए। और स्टूडेंट बहुत हैप्पी हैं और आपकी क्विज से वो आप देख ही रहे थे लगातार इंटरेक्टिव आपका सेशन था, बच्चे लगातार आपसे क्वेश्चन कर रहे थे। तो आगे जो भी जानकारी है, बस इसमें सर एक मेरे को पूछना था कुछ कि digital marketing के साथ ग्राफिक डिजाइनिंग करना कंपलसरी है या बच्चे अलग अलग भी ये दोनों कोर्स कर सकते हैं?
Ma'am, I am not able to hear you clearly because there is some, uh, I think, glitch here. So I will be in touch with you, okay, after this session.
Okay okay okay
Yeah. Hello.
okay sir, okay, thank you so much sir. फिर ठीक है, आगे मैं आपको जो भी क्वेरीज होंगी मैं आपसे कांटेक्ट करके सर ये आंसर ले लेती हूँ।
Yeah, yeah. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you.
क्वेरी जो भी है वो मैं आपको फोन कर लूँगी।
बिल्कुल, बिल्कुल.
Okay sir, thank you sir.
Thank you, ma'am. Thank you, everyone. Thank you, all of you. Thank you for this wonderful and nice gesture. I feel very pleased. बहुत अच्छा लगा आप सभी लोगों से मिलकर के। आगे चलते हैं, मिलते हैं फिर दोबारा से, देखते हैं। And thank you for this attending. Thank you, everyone. Take care and bye-bye.